नमस्कार साथियों, मैं मनीष माल आप सभी का आपके अपने चैनल लर्न एंड Share में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। तो मेरे प्यारे शेर और शेरनियों, मेरे काजू कतलियों, हो जाओ तैयार और अब आपको होने वाला है सामाजिक विज्ञान से प्यार। तो ये हमारा दूसरा One shot Video है। पहला सत्ता की साझेदारी में धमाकेदार हो चुका है और ये जो दूसरा है वो अध्याय दो संघवाद पर है। आज हम जानेंगे कि संघवाद क्या होता है। सिर्फ और सिर्फ इस एक वीडियो में संघवाद की कहानी खत्म कर दूंगा, संघवाद का the end कर दूंगा। लास्ट तक इस वीडियो को देखते रहिएगा। और जो हमारी सीरीज है वो सीरीज क्या है, अंतिम वार सीरीज है। ये वार किस पर है? ये वार हमारा डर पर है। कौन से डर पे? जो सामाजिक विज्ञान का डर है उस पर है। ये अंतिम वार सीरीज है। आपका निशाना कहां होना चाहिए? आपका निशाना बोर्ड टॉपर पे होना चाहिए। अगले बोर्ड टॉपर कौन हो? आप हो। जो भी मुझे देख रहा है, ये उंगली जिसकी तरफ भी है, अगला बोर्ड टॉपर वही बनेगा अपने स्टेट का। तो आप ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को देखिए और सिर्फ और सिर्फ उद्देश्य हमारा क्लियर रहना चाहिए। हमारा जोश, हमारा उत्साह वही है और उद्देश्य भी वही है कि सामाजिक विज्ञान का डर आपके दिलो दिमाग में से निकाल दे। तो हम लोग शुरू करते हैं अंतिम वार सीरीज का ये दूसरा नंबर, दूसरा लेक्चर और अध्याय दो। तो सबसे पहले जानते हैं संघवाद क्या है। सीधी बात, नो बकवास, सीधी बात करनी है, डायरेक्ट मुद्दे पे आते हैं कि संघवाद होता क्या है। तो संघवाद के लिए क्या कहा गया है, संघीय शासन व्यवस्था में सर्वोच्च सत्ता केंद्रीय प्राधिकार और उसके विभिन्न आनुषंगिक इकाइयों के बीच बढ़ जाती है। संघीय शासन व्यवस्था में सर्वोच्च सत्ता केंद्रीय प्राधिकार, सर्वोच्च सुप्रीम, सबसे ज्यादा केंद्र सत्ता किसके पास होगी? केंद्र में किसके पास होगी? केंद्र सरकार के पास होगी। किसके पास होगी? केंद्र सरकार के पास होगी। ये पूरे देश के लिए एक होती है और उसकी विभिन्न आनुषंगिक इकाइयां, मतलब उसकी और इकाइयां कौन-कौन सी है, कॉन्स्टिट्यूट यूनिट्स कौन सी है जो उसको बना रही है। तो हमारे देश में कौन-कौन सी यूनिट्स होती हैं? राज्य जिसे हम बोलते हैं वही तो इकाइयां हैं भैया। तो केंद्र सरकार और राज्य सरकार, इन दोनों के बीच में क्या होता है, शासन व्यवस्था में जो सत्ता होती है उसको बांट दिया जाता है, पावर को बांट दिया जाता है, पावर शेयरिंग कर ली जाती है। यही तो हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा है कि सत्ता का विभाजन करना है। किन सत-, सरकार के अलग-अलग स्तरों पे जो स-, सत्ता का विभाजन होता है उसी को हम लोग क्या है, संघवाद कहते हैं। और जो देश इसे अपनाता है उसे संघीय शासन व्यवस्था वाला देश कहते हैं। संघीय व्यवस्था शक्तियों के विभाजन के सिद्धांत पर आधारित है, जो कि केंद्र और राज्यों को अपने अपने क्षेत्र में स्वतंत्र रूप से कार्य करने में सक्षम बनाता है। संघवाद की यह अगर डेफिनेशन नहीं समझ में आई, भूल जाओ, काट देना, रटना कुछ भी नहीं है, वही समझना वही लिखना जो आपके दिमाग में उतर जाए, जो कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा है। क्या बोला है? शक्तियों के विभाजन, शक्ति मतलब पावर, पावर कौन सी पावर है भैया? ये राजनीतिक पावर है, राजनीतिक शक्ति है। तो राजनीतिक शक्तियों का विभाजन, भैया तेरे पास भी शक्ति, मेरे पास भी शक्ति है, मतलब केंद्र के पास भी शक्ति है और राज्य के पास भी शक्ति है, दोनों के पास अपनी अपनी शक्तियां हैं और दोनों क्या करें, दोनों अपना अपना स्वतंत्र काम करें। केंद्र सरकार बीच बीच में टांग न करे और अरे ये मत कर, ये मत कर, ये मत कर, फिर राज्य सरकार कुछ काम कर रही है, फिर केंद्र बोला अरे ये मत कर, और केंद्र सरकार को और राज्य सरकार दुखी करे, अरे हमें तो पैसे दिए नहीं, हमें भी तो, हम कैसे काम करें। तो कोई किसी के काम में बीच बीच में नहीं बोलेगा, सब अपना अपना काम करेंगे। और जब केंद्र सरकार और राज्य सरकार के पास अपनी अपनी शक्तियां होती है, अपने अपने काम होते हैं, अपने अपने मुद्दे होते हैं कानून बनाने के, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, संघवाद कहते हैं। और जो देश अपनाता है उसे संघीय शासन व्यवस्था वाली देश कहते हैं। संघीय व्यवस्था में स्तर कितने होते हैं? दो स्तर होते हैं, केंद्र सरकार और राज्य या प्रांतीय सरकार। एक सरकार पूरे देश के लिए होती है जिसके जिम्मे में राष्ट्रीय महत्व के विषय होते हैं। एक सरकार जो पूरे देश के लिए कानून बनाती है, एक सरकार जो पूरे देश के लिए नीतियां बनाती है, और कौन से मुद्दे पे बनाएगी, कौन से विषय पे बनाएगी जो देश के लिए महत्व है। अरे भाई पाकिस्तान भारत पर अटैक कर रहा है, हाँ तो राज्यों से पूछे क्या, अरे नीतीश जी अटैक कर दे या नहीं कर दे, अरे गहलोत जी अटैक करे या नहीं करे, ममता दीदी अटैक कर दे, नहीं पूछेंगे हम। ये पावर हमने केंद्र सरकार को दी है, मार दो गोली पाकिस्तान वालों को, मार दो गोली, ऐसा बम फेंको वापस आए नहीं, ठीक है, बहुत बुरी तरीके से मारो। तो यह हमने ताकत किसको दे रखी है, केंद्र सरकार को दे रखी है। फिर राज्य सरकार क्या करेगा, राज्य शासन की दैनिक कामकाज देखता है, जो राज्य के डेली काम होते हैं, भैया पुलिस को संभालना तुम संभाल लो, ठीक है, कृषि को संभालना है तुम संभालो, जो राज्य के डेली प्रशासन के काम है वो राज्य सरकार देखेगी। इनके क्या क्या काम है हम आगे पढ़ेंगे, बिल्कुल स्पेसिफाई है, संविधान ने स्पष्ट उल्लेख करा है कि भाई आपको ये ये काम करना है, दोनों के बीच में लड़ाई करने का कोई मौका नहीं छोड़ा। सबसे इंपॉर्टेंट बात, सत्ता के इन दोनों स्तरों की सरकारें अपने अपने स्तर पर स्वतंत्र होकर के काम करती है। भैया हम इंडिपेंडेंट है, केंद्र सरकार आजाद है, केंद्र सरकार को राज्य सरकार राय नहीं देगी, ज्ञान नहीं देगी फालतू का राज्य सरकार, और राज्य सरकार को केंद्र सरकार फालतू का ज्ञान नहीं देगी, ये करो वैसा करो ऐसा करो, ये नहीं करना है। और ये हमने कहां देखा है, बेल्जियम में देखा है। बेल्जियम ने यही तो करा था, केंद्र सरकार और राज्य सरकार बनाई तो यही तो करा, दोनों को बराबर शक्तियां दे दी, बराबर पावर दे दी, बोला अपना काम आजाद आजाद होकर के करो, किसी के पास कोई दबाव नहीं है, कोई किसी के अधीन नहीं रहेगा। तो इसी को तो संघवाद कहते हैं, इसी को तो संघीय शासन व्यवस्था कहते हैं। अब एक तरफ संघीय शासन व्यवस्था है तो दूसरी तरफ क्या है भैया, लड़ाई का मजा तो तभी आता है जब दोनों तरफ मजबूत खिलाड़ी हो। तो एक तरफ तो संघीय शासन व्यवस्था है, संघवाद है। अगर मान लो कोई देश बोले नहीं नहीं हमें तो ये करना ही नहीं है, ये राज्यों राज्यों को पावर नहीं देनी, हम तो खुद अकेले एक जना ही पावर रखेगा, तो एक जना पावर रखेगा, उसे कहते हैं एकात्मक शासन व्यवस्था। एकात्मक, एक ही इंसान की क्या, एक ही शक्ति के हाथ में क्या हो, सारे के सारे शासन हो। समझते हैं एकात्मक शासन व्यवस्था में शासन का एक स्तर होता है और बाकी इकाइयां उसके अधीन होकर के काम करती है। मतलब क्या है, एक ही स्तर होगा। पहले संघवाद में कितने स्तर है, संघीय शासन व्यवस्था में कितने स्तर है, दो स्तर है, केंद्र सरकार और राज्य सरकार। कितने स्तर हैं, दो स्तर हैं। और यहां पर अब इसमें क्या है, इसमें एक ही स्तर है, और वो एक स्तर कौन सा होगा, केंद्र सरकार होगा। और मान लो दूसरे स्तर भी है, दूसरी इकाइयां भी है, राज्य सरकार है, मान लो राज्य सरकार है, पर ये क्या होगी, अधीन होगी।
ये अधीन होगी। किसके अधीन होगी? केंद्र सरकार के अधीन होगी। केंद्र सरकार बताएगी ये काम करना है, कर कर कर, नहीं करेगा तो ऐसा कर देंगे। बिल्कुल मतलब इनके पास अपनी कोई पावर नहीं है, इनकी कोई पहचान ही नहीं है। जब चाहेगी वो केंद्र सरकार इनसे काम करवा लेगी। तो केंद्र सरकार या तो एक स्तर होगा और अगर दूसरे स्तर है, और भी स्तर है, और भी इकाइयां हैं, तो वो क्या है, केंद्र सरकार के अधीन है। मतलब यहाँ पर सुप्रीम कौन है? यहाँ पे जो सुप्रीम है भैया वो केंद्र सरकार सुप्रीम है। पर संघवाद में संघीय शासन व्यवस्था में क्या होता है, दोनों के पास अपनी अपनी पावर होती है और स्वतंत्र होकर दोनों अपने काम करते हैं। एकात्मक शासन व्यवस्था संघीय शासन व्यवस्था से ठीक उलट है। तो एकात्मक और संघीय शासन व्यवस्था दोनों उलट है। जैसे एक हाथ जो साइड है ये इधर है और एक इधर है, सिक्के के दो पहलू होते हैं, एक हेड एक टेल, दोनों विपरीत होते हैं। तो उसी प्रकार से एकात्मक शासन व्यवस्था और संघीय शासन व्यवस्था दोनों उलट है, अपोजिट है। संघीय शासन व्यवस्था दो या दो से अधिक स्तर होंगे, बिल्कुल होंगे। हमने देखा केंद्र सरकार, राज्य सरकार, और आगे हम पढ़ेंगे स्थानीय सरकारें भी आएंगी। यहां पर सिर्फ और सिर्फ केंद्र स्तर होता है। केंद्र सरकार राज्य सरकार को कुछ खास करने का आदेश नहीं दे सकती। केंद्र सरकार राज्य सरकार को आदेश नहीं दे सकती कि ये करो, तुम करो, नहीं करोगे तो ऐसा कर देंगे, कुछ नहीं है। ये जब भी बोलेगी केंद्र सरकार कि भाई ये करो, तो वो दिखा देंगे देख संविधान के इस पन्ने पर ये बात लिखी हुई है, <laughs> ज्यादा ज्ञान देने की जरूरत नहीं है, हमारे पास भी संविधान की कॉपी पड़ी है, हम भी पढ़ना जानते हैं, इसलिए काम बताने की जरूरत नहीं है, हम हमारा काम कर रहे हैं, तुम अपना काम करो। पर यहाँ पे क्या है, केंद्र सरकार प्रांतीय स्थानीय सरकारों को आदेश दे सकती है, पर यहाँ पर केंद्र सरकार क्या है, थप्पड़ मार करके बोलेगी चुपचाप काम कर, काम कर, नहीं करेगा क्या, वो संविधान दिखाएगा, बोला बेटा संविधान में लिखा तभी बोल रहा हूं। तो यहाँ पर केंद्र सरकार प्रांतीय सरकारों को, राज्य सरकारों को और भी स्थानीय सरकार है उनको आदेश दे सकती है और वो आदेश पूरा करना पड़ेगा। शक्तियों का विभाजन, पावर बांट दी ना भाई, हमने सिर्फ और सिर्फ केंद्र के हाथ में पावर नहीं छोड़ी, हमने राज्यों को भी पावर दी है। और उसके बाद हम स्थानीय स्वशासन के बारे में पढ़ेंगे, हमने उनको भी शक्तियां दी है, अपना अपना काम सब करते रहो। यहाँ पर शक्तियों का अविभाजित है, शक्तियों का विभाजन ही नहीं है। भैया मैं लंच लेकर के गया, सारा का सारा पराठा मैंने खा लिया, तो विभाजन हुआ ही नहीं ना। अब विभाजन करता तो सब में बढ़ जाता, तो यहाँ तो अविभाजित है, विभाजन हुआ ही नहीं। ये दोहरी नागरिकता और इकहरी नागरिकता, इस कॉन्सेप्ट को समझा देता हूं। दोहरी नागरिकता का मतलब होता है जहां पे क्या हो, डबल सिटीजनशिप हो, दो सिटीजनशिप आपको लेनी पड़ती हो, दो नागरिकता लेनी पड़ती हो। जैसे अमेरिका में होता है, एक नागरिकता आपको पूरे देश की लेनी होती है और एक नागरिकता क्या है, आपको जिस राज्य में रहते हो, जिस स्टेट में आप रहते हो वहां की लेनी होती है। और इकहरी नागरिकता मतलब होता है जो पूरे भारत की, पूरे देश की क्या हो, एक ही नागरिकता हो, उसे कहा जाता है एक हरी नागरिकता। नोट, अतः भारत एक संघीय शासन व्यवस्था वाला देश है, भारत संघीय शासन व्यवस्था वाला देश है। देखो अब बात क्या हुई, भारत के लिए डॉक्टर अंबेडकर जब संविधान सभा में खड़े हुए और उन्होंने बोला कि भाई संघीय शासन व्यवस्था वाला देश है या नहीं है भारत, तो उन्होंने बोला संघीय शासन व्यवस्था का जो मूल आधार है वो शक्तियों का विभाजन है। तो हमने केंद्र को भी शक्तियां दी हैं, राज्यों को भी शक्तियां दी हैं, तो दोनों को हमने शक्तियां दी हैं, इसलिए क्या है, भारत संघीय शासन व्यवस्था वाला देश है। मुख्य जो आधार है, जो मुख्य बेस है, वो शक्तियों का विभाजन है और हमारे संविधान ने वो काम करा है, इसलिए क्या है, भारत एक संघीय शासन व्यवस्था वाला देश है। पर ध्यान रखना, भारत में एक ही नागरिकता है, भारत में एक ही नागरिकता मिलती है। अगर ये वाले पॉइंट आप नहीं भी लिखोगे तो भी चल जाएगा, ये वाला पॉइंट अगर नहीं भी लिखते हो तो भी कोई बात नहीं है, और लिख देते हो तो टीचर आपसे खुश हो जाएगा और बल्ले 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 करते हुए आपको बढ़िया नंबर दे जाएगा। संघीय व्यवस्था की विशेषता है, क्या विशेषता है, फीचर्स क्या हैं भैया, ऐसी क्या क्वालिटी है कि पूरी दुनिया अपना रही है, ऐसा क्या गुण है इनमें कि जो पूरी दुनिया अपना रही है, तो वो विशेषता जानते हैं। संघीय व्यवस्था की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताओं पर गौर करें, बिल्कुल गौर करें, ध्यान से गौर करें, आंख कान नाक मुंह सब खोल करके गौर करें, बिल्कुल ध्यान से देखें। यहाँ सरकार दो या दो से अधिक स्तरों वाली होती है, तो सरकार का एक नहीं दो या दो से अधिक स्तर होंगे। केंद्र सरकार, राज्य सरकार और उसका तीसरी स्थानीय सरकारें भी आ सकती हैं, तो स्तर कितने भी हो सकते हैं, पर दो, कम से कम दो और अधिक की कोई लिमिट नहीं, चाहो जितने कर लो। विभिन्न स्तरों की सरकारों के अधिकार क्षेत्र संविधान में स्पष्ट रूप से वर्णित करते हैं, इसलिए संविधान सरकार के हर स्तर के अस्तित्व और प्राधिकार की गारंटी और सुरक्षा देता है। क्या बात बोला है कि जो विभिन्न स्तरों की सरकार है, केंद्र सरकार और राज्य सरकार है, उनके अधिकार क्षेत्र, बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है अधिकार क्षेत्र। अधिकार क्षेत्र का मतलब क्या होता है, ये वाला जो एरिया है ये मेरा है, इसमें मेरा अधिकार है, इसमें क्या है, जो राज चलेगा वो मेरा चलेगा। अब जैसे मान लो आज राजस्थान है, आज राजस्थान है तो राजस्थान में भैया जो राजस्थान का जो क्षेत्र है उसमें किसका राज चलेगा, जो राजस्थान की सरकार होगी उसका राज चलेगा। जो यहाँ के जो मुख्यमंत्री है, मंत्री है, उनकी बात यहाँ के लोगों को माननी पड़ेगी, तो वो अधिकार क्षेत्र होता है। तो क्या है कि जो सरकारों का अधिकार क्षेत्र है कि उन्हें क्या क्या काम करना है, उनका क्षेत्र कहाँ तक फैला हुआ है, किन किन कामों में फैला हुआ है, तो वो अधिकार क्षेत्र हमारे संविधान ने बिल्कुल स्पष्ट बताया है, वर्णित करें। इसलिए संविधान क्या है, गारंटी ले रहा है किस चीज की, केंद्र सरकार के अस्तित्व की भी ले रहा है और राज्य सरकार के अस्तित्व की भी ले रहा है। क्या आपकी पहचान, आपकी आइडेंटिटी को हम खत्म नहीं होने देंगे, आप दोनों अपना काम करते रहो, आजाद होकर के काम करो, किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। तो हमारे जो काम है, जो केंद्र सरकार राज्य सरकार के जो काम है, वो कहां पे लिखे हुए हैं, संविधान में लिखे हुए हैं, स्पष्ट रूप से लिखे हुए हैं। अलग अलग स्तर की सरकारें एक ही नागरिक समूह पर शासन करती है, पर कानून बनाने, कर वसूलने और प्रशासन का उनका अपना अपना अधिकार क्षेत्र होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात, अगर यह नहीं समझाना तो एग्जाम में बत्ती गुल हो जाएगी, तो गुल नहीं होनी चाहिए, बत्ती तो जलनी चाहिए। और जलने के लिए अब इसको समझो, देखो मानो जैसे कि क्या है, उत्तर प्रदेश है, तो जो उत्तर प्रदेश में लोग रह रहे हैं उनके लिए कानून कौन बना रही है, उत्तर प्रदेश की सरकार कानून बना रही है। उस कानून को कौन मानेगा, उन नीतियों को कौन मानेगा, जो उत्तर प्रदेश की सरकार फायदा देगी लोगों को, उनको कौन फायदा कौन लेगा, उत्तर प्रदेश के लोग लेंगे, बिहार वाले नहीं मानेंगे, राजस्थान वाले नहीं मानेंगे, केरला वाले नहीं मानेंगे। पर इनमें से कोई उत्तर प्रदेश जाता है तो भैया कानून मानना पड़ेगा, पर जब तक नहीं गए तब तक नहीं मानना। देखो तो बात ध्यान से सुनना, उत्तर प्रदेश की सरकार ने जो कानून बनाया है वो तो अब जो ये यहाँ के लोग हैं किसकी बात मानेंगे, उत्तर प्रदेश की सरकार है वहां के बात मानेंगे। इसी प्रकार से बंगाल की सरकार है तो बंगाल के लोगों के लिए कानून बनाएगी, बंगाल के लोग यहाँ की बात मानेंगे। अब देखो सरकार क्या है, उत्तर प्रदेश की है, वो उत्तर प्रदेश वालों के लिए बना रही है, बंगाल की बंगाल वालों के लिए बना रही है, और एक सरकार, एक सरकार पूरे देश के लिए होती है। बोलिएगा क्या नाम है उस सरकार का, बोलिएगा केंद्र सरकार। वेरी गुड, शाबाश, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। तो केंद्र सरकार, केंद्र सरकार जो कानून बनाएगी भैया वो तो उत्तर प्रदेश वालों को भी मानना है, राजस्थान को भी मानना है, बिहारी को, केरला को, सबको मानना है। जब सबको मानना है, अब देखो केंद्र सरकार वालों ने जो कानून बनाया है वो यूपी वालों पे भी लागू होगा, वो बंगाल वालों पे भी लागू होगा। सरकारें दो हैं, एक केंद्र सरकार है, एक राज्य सरकार है, पर ये टारगेट किसको कर रही है, किसको कर रही है, एक ही नागरिक समूह को कर रही है। केंद्र सरकार जो कानून बनाएगी वो भी यूपी के लोगों के लिए होगा, यूपी के लोग मानेंगे ना, और जो यूपी की सरकार बनाएगी वो तो यूपी के लिए बनाएगी। तो एक दो सरकारें, टारगेट कौन है, यही एक ग्रुप है, एक ही लोग है। केंद्र सरकार जो कानून बनाएगी वो बंगाल के लोग मानेंगे या नहीं मानेंगे, मानेंगे। और जो बंगाल की सरकार बनाएगी वो भी मानेंगे ना भाई। तो मतलब सरकारें दो हैं, लोगों का समूह एक है। इन्होंने क्या कहा है कि अलग-अलग स्तर की सरकार एक ही नागरिक समूह पर शासन करती है। तो भैया उत्तर प्रदेश की सरकार भी हम पर ही क्या है, शासन कर रही है, और देश की सरकार भी हम पर ही शासन कर रही है, क्योंकि चुनावी तो हम लोगों ने ही है, तो शासन करती है। पर कानून बनाने, कानून अलग बनाएंगे। उत्तर प्रदेश की सरकार के पास जो जो इश्यूज हैं, जो संविधान में लिखे हुए हैं कि राज्य सरकार सिर्फ इन इन पर कानून बनाएगी, उन्हीं से कानून बनाती है। केंद्र सरकार के पास जो लिखे हुए संविधान में उन्हीं पे बनाते हैं। कानून बनाने का मामला अलग है भैया, कर वसूलने, कर भैया टैक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। टैक्स पैसा नहीं आएगा तो विकास कैसे होगा। कर वसूलने का भी जो है अलग अलग है, भाई केंद्र सरकार इन इन चीजों से कर लेगी और राज्य सरकार इन इन चीजों से कर लेती है। और प्रशासन का अपना, उनका अपना अपना अधिकार क्षेत्र होता है, और कहां तक उनका अधिकार क्षेत्र है, कहां तक वो शासन करेंगी, कहां तक उनका प्रशासन काम करेगा, उनका अधिकार क्षेत्र अपना अपना होता है। उत्तर प्रदेश की सरकार सिर्फ उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश में कर सकती है, और जो देश की सरकार है उनका शासन पूरे देश पर होगा। ये सब कुछ कानून बनाने का, कर वसूलने का अधिकार क्षेत्र सब हमारे संविधान में बिल्कुल स्पष्ट रूप से उल्लेख है। संविधान के मौलिक प्रावधानों को किसी एक स्तर की सरकार अकेले नहीं बदल सकती, ऐसे बदलाव दोनों स्तर की सरकारों की सहमति से ही हो सकते हैं। कोई मौलिक प्रावधान, कोई भैया मौलिक प्रावधान जो बेसिक आइडिया है किसका, संविधान का, जैसे कि क्या था, जीएसटी लेकर के आए, जीएसटी लेकर के आए। जीएसटी क्या है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, सेवा और वस्तु कर, वस्तु और सेवा कर। तो वस्तु और सेवा कर जब सरकार लेकर के आए तो इसे क्या करा, केंद्र सरकार ने तो पास कराए ही, संसद से तो पास कराए है, राज्यों की जो विधानसभा उनसे भी पूछा भाई कर दे क्या जीएसटी लागू, तो उन्होंने बोला हाँ कर दो, तभी तो जाकर के जीएसटी लागू हुआ है। यह मौलिक प्रावधान था। क्यों? क्योंकि इससे क्या हो रहा है, टैक्स डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, जो कर है ना उसकी वसूली हो रही है कि भाई कितना राज्य लेगा कितना केंद्र लेगा। तो जब दोनों बराबर है तो पूछो ना, राज्य से पूछो, तो राज्य से पूछ करके ही कराया था। तो मौलिक प्रावधान में अकेली कोई सी भी सरकार नहीं बदल सकती, ना केंद्र बदल सकती है ना राज्य बदल सकती है, दोनों की ही सहमति जरूरी है।
वित्तीय स्वायत्तता निश्चित करने के लिए विभिन्न स्तर की सरकारों के लिए राजस्व के अलग-अलग स्रोत निर्धारित है। वित्तीय स्वायत्तता मतलब फाइनेंशियल ऑटोनॉमी, मतलब क्या है भाई, आज जो उत्तर प्रदेश की सरकार है उसको उत्तर प्रदेश का डेवलपमेंट करना है, उसे विकास करना है। देश की सरकार को देश का विकास करना है, बंगाल की सरकार को बंगाल का करना है, उत्तराखंड की सरकार को उत्तराखंड का विकास करना है। जब सबको अपना अपना विकास करना है, अपने अपने राज्यों का विकास करना है, तो उसके लिए क्या चाहिए? फाइनेंशियल ऑटोनॉमी, पैसा चाहिए। पैसे बिना विकास कैसे होगा? तो उसके लिए क्या है, जो राजस्व है, राजस्व मतलब क्या होता है? रेवेन्यू। जो भी सरकार के पास इनकम होती है उसे रेवेन्यू कहा जाता है, उसे राजस्व कहा जाता है। तो ये राजस्व जो है उसके अलग-अलग स्रोत है, सोर्सेज है। भाई राज्य सरकार पैसा कहां कहां से कमाएगी वो साफ है, केंद्र सरकार कहां कहां से कमाएगी साफ है, बिल्कुल साफ है। और हर पांच साल में हमारे देश में वित्त आयोग बनाया जाता है, वित्त आयोग बनाया जाता है, फाइनेंस कमीशन बनाया जाता है, गया वित्त आयोग तो फाइनेंशियल कमीशन बनाया जाता है, और वो और भी बता देता है कि भाई केंद्र सरकार के पास कितना जाएगा और राज्य सरकार के पास कितना जाएगा। सब कुछ सारे इंतजाम संविधान में पहले से करे हुए। अदालतों को संविधान और विभिन्न स्तर की सरकारों के अधिकार की व्याख्या करने का अधिकार है। तो हमने अदालतों, ये अदालतों कौन सी है? अदालतों बोला है तो ये न्यायपालिका है, ये न्यायपालिका है, हमने पहले चैप्टर में पढ़ा है। इनका काम क्या है? संविधान की व्याख्या करना। तो अदालतों को संविधान और विभिन्न स्तर की सरकारों के अधिकारों की व्याख्या करना। संविधान में क्या लिखा है अदालत बताएगी। और मान लो दो सरकारें लड़ पड़ी तो भैया एम्पायर कौन बनेगा? सुप्रीम कोर्ट एम्पायर बनाएगा, अदालत एम्पायर बनेगी, हाई कोर्ट एम्पायर बनेगा, ठीक है। केंद्र सरकार और राज्य सरकार की लड़ाई हो गई तो एम्पायर कौन बनेगा? तो एम्पायर बनेगा सुप्रीम कोर्ट। तो व्याख्या यही बताएगा, अदालतें ही बताएंगी, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट ही बताएगा कि अरे अरे रुक जाओ रुक जाओ, हम भी बैठे हैं, हमारा भी देश में कुछ तो अस्तित्व है, हमारे भी कोई तो सुना करो। तो फिर सरकार सुनेगी, अरे सर आपकी तो सुन रहे हैं, तो सुनेगी और फिर वो बताएगी भाई तू गलत है, तू सही है, तुम दोनों अपना अपना काम करो। विभिन्न स्तर की सरकारों के बीच अधिकारियों के विवाद की स्थिति में सर्वोच्च न्यायालय निर्णायक भूमिका निभाता है। अब विभिन्न स्तर की सरकारों के बीच मान लो कोई अधिकारियों के बीच में विवाद हो जाता है तो उसमें सर्वोच्च न्यायालय जो सुप्रीम कोर्ट है वो अपनी निर्णायक भूमिका निभाता है। इंपॉर्टेंट जो रोल है वो कौन प्ले करता है? सुप्रीम कोर्ट प्ले करता है, सर्वोच्च न्यायालय भूमिका निभाता है। अब आ जाते हैं संघीय शासन व्यवस्था के उद्देश्य। इतना लफड़ा क्यों जीवन में, इतनी चिंता क्यों, उसे भी पावर दो, उसे भी पावर दो, एक इंसान के हाथ में पावर रखो ना, ये उद्देश्य क्यों है, इतना क्यों करना पड़ा है? आपका भी तो जीवन में कोई ना कोई उद्देश्य होगा, मेरा भी तो उद्देश्य है कि आप लोगों के मन में से सामाजिक का डर निकाल दूं, आपकी खोपड़ी में आपकी एक एक खून की बूंद में सिर्फ और सिर्फ सामाजिक विज्ञान के लिए प्यार भर दूं। हर इंसान का उद्देश्य होता है, हर काम एक उद्देश्य के कारण होता है। तो संघीय शासन व्यवस्था के पीछे उद्देश्य क्या है? उद्देश्य जानते हैं, देश की एकता की सुरक्षा करना और उसे बढ़ावा देना। देश की एकता बनी रहनी चाहिए, लोगों में क्या है बंटवारा नहीं होना चाहिए, लोग विभाजन की मांग ना करे, देश की एकता बनी रहे, सुरक्षा बनी रहे और उसको क्या है बढ़ावा मिले और भी एकता क्या है मजबूत हो। भैया श्रीलंका ने सत्ता की साझेदारी नहीं करी थी, श्रीलंका ने क्या है केंद्र सरकार राज्य सरकार में पावर नहीं दिया, क्या हुआ क्या हुआ आप सबने देखा। तो वो हम नहीं चाहते, इसलिए हमने एकता के लिए काम करा। साथ ही क्षेत्रीय विविधताओं का पूरा सम्मान, विविधताओं का मतलब होता है डाइवर्सिटी इंग्लिश में, और डाइवर्सिटी का मतलब होता है वेराइटीज। आपके पास क्या है, विकल्प होने चाहिए, वेराइटीज होनी चाहिए, चॉइस होनी चाहिए। तो हमारे पास क्षेत्रीय विविधता है, हर क्षेत्र में वेराइटीज है। भैया आप दक्षिण में जाओगे तो भाषा अलग, पहनावा अलग, खान पीन अलग। आप उत्तर पूर्व में जाओगे तो और बिल्कुल ही अलग। आप जम्मू कश्मीर की तरफ आओगे तो सब कुछ क्षेत्रीय विविधता जो अलग अलग है, भाषाएं हमारे पास अलग अलग है, धर्म अलग अलग है, उन सबका सम्मान करना, उन सबका सम्मान करना कि हाँ भैया, जो जब आपने देखा होगा कभी प्रधानमंत्री मोदी जाते हैं या जो बड़े-बड़े नेता क्या हैं जो प्रचार प्रसार के लिए जाते हैं, दक्षिण के राज्य में जाएंगे तो वहाँ की भाषा में नमस्कार बोल देंगे। अब वहाँ की भाषा में नमस्कार बोल देंगे, आपको तो समझ में नहीं आया, मुझे भी नहीं आया, पर वो दक्षिण वालों को समझ में आ गया, हाँ हाँ देखो प्रधानमंत्री हमारी भाषा में नमस्कार बोल रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम उन सबका सम्मान करते हैं, हम सभी भाषाओं का, सभी धर्म का, सभी जातियों का, हर लिंग का और हर रंग का हम सम्मान करते हैं। यही तो है भारत की पहचान, यही तो है भारत मानवता के लिए जीता आया है, यही भारत की पहचान। अब देखो संघीय शासन व्यवस्था के उद्देश्य पर आदर्श संघीय व्यवस्था हम किसे कहेंगे? आदर्श बनना है हमें, आइडल बनना है। आपका भी कोई ना कोई आइडल होगा, मेरा आइडल ये है, मेरा आइडल वो है। तो एक आदर्श संघीय व्यवस्था क्या होनी चाहिए? आदर्श संघीय व्यवस्था के लिए क्या जरूरी है? आपसी भरोसा। ये आपसी भरोसा किस पे? आप में मुझ में नहीं चाहिए भैया, ये आपसी भरोसा होना चाहिए किस पे? केंद्र सरकार और राज्य सरकार, इन दोनों में क्या होना चाहिए? आपसी भरोसा होना चाहिए कि हाँ केंद्र सरकार बोले नहीं नहीं राज्य सरकार काम संभाल लेगी, राज्य सरकार बोले केंद्र सरकार काम संभाल लेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। साथ रहने पर सहमति, और ये जीवन भर यही कहे कि हम साथ साथ हैं, तो साथ साथ रहना है, कहीं अलग होने की बात नहीं करनी, कहीं बंटवारे की बात नहीं करनी, क्योंकि इस भारत माने पहले से ही पाकिस्तान के रूप में टुकड़े देख चुके हैं, तो वो टुकड़े वापस नहीं होने चाहिए। साथ रहने पर सहमति होनी चाहिए, तभी क्या है आदर्श संघीय व्यवस्था बनेगी। संघीय सरकार के प्रकार, संघीय सरकार के प्रकार देखो अब यहां पर दो है, एक साथ आकर संघ है, साथ आकर संघ और साथ लेकर संघ। साथ आकर संघ क्या है भाई, तू भी आजा, तू भी आजा, तू भी आजा, सब आ जाओ और हम क्या कर ले, संघ बना ले, एक बड़ा ग्रुप बना ले, उसको भी बुला लिया, उसको भी बुला लिया, उसको। पहले मेरे पास कुछ भी नहीं है, मैं अकेला खड़ा हूं, कोई भी चाटा मार जाए, कोई भी मार जाए, कोई भरोसा नहीं है। फिर मैंने क्या करा, उसको भी बुला लिया, तू भी आ रहा है, तू भी आ, तू भी आ जा, तू भी आ जा, तू भी आ जा, पीछे आ, हमने सबको बुला लिया, साथ आकर संघ बना लिया, हमने ग्रुप बना लिया। तो जब साथ आकर संघ की बात होती है, कमिंग टुगेदर फेडरेशन की बात होती है, दो या अधिक स्वतंत्र राष्ट्र को लेकर एक बड़ी इकाई गठित कर लेना, दो या दो से ज्यादा जो छोटे-छोटे स्वतंत्र राष्ट्र है उन सबको मिलाकर के एक बड़ी इकाई, बड़ा देश बना लेना। इसका सबसे बढ़िया जो उदाहरण है वो है यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। संयुक्त राज्य अमेरिका, यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका, जो स्टेट्स हैं, जो राज्य थे छोटे-छोटे, उनको मिलाकर के एक बड़ा अमेरिका बना लिया, संयुक्त राज्य अमेरिका। ये सब पहले स्वतंत्र राष्ट्र थे, फिर उनको एक बड़ी इकाई बना दी। इनमें दोनों स्वतंत्र राष्ट्र अपनी संप्रभुता का साथ रखते हैं। भाई पूरा पूरी बात हो जाती है। यहाँ पे जो होते हैं, ये जो आपके साथ जो जुड़ रहे हैं, जो लोग जुड़ रहे हैं, जो राष्ट्र जुड़ रहे हैं और एक बड़ी यूनिट बना रहे हैं, बड़ी इकाई बना रहे हैं, ये समझौते के आधार पर बना रहे हैं। ये समझौते के आधार पर बना रहे, समझौता कर रहे हैं, एग्रीमेंट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जो हमारी पहचान है, जो हमारा कल्चर है, हमारी संप्रभुता मतलब हमारी आज़ादी है, ये बची रहनी चाहिए। कल को ऐसा ना हो तुम्हारे साथ आकर के हम बिल्कुल ही खत्म हो जाए, बर्बाद हो जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो समझौते पर होता है। और एक बात हमेशा ध्यान रखना कि जब समझौता हुआ है, साथ आकर संघ में हमेशा ध्यान रखना कि जो राज्य हैं वो क्या है, संघ से अलग हो सकते हैं। राज्य हमेशा संघ से अलग हो सकते हैं। टेक्सास अमेरिका का एक राज्य है, स्टेट है। टेक्सास जब चाहे बोल दे नहीं नहीं भैया मैं तो अमेरिका के साथ नहीं रहूंगा, बाहर आ जाऊं। क्यों? क्योंकि समझौते पर ये चीज हुई है और जो समझौते पर होता है, एग्रीमेंट पर होता है, जिस दिन एग्रीमेंट के अनुसार बात नहीं मानी गई उस दिन क्या है, तू तेरे रास्ते मैं मेरे रास्ते, तो टेक्सास अपने रास्ते और अमेरिका वाले बाकी अपने रास्ते। अपनी अलग अलग पहचान को भी बनाए रखते हैं, अपनी सुरक्षा तथा खुशहाली बढ़ाने का रास्ता अख्तियार करते हैं। तो अब क्या है, छोटे छोटे हैं जब तो उनको कोई भी मारकर चल जाएगा। अब बड़ी यूनिट बन गया, पचास राज्य मिलकर के संयुक्त राज्य अमेरिका बन गया। अब क्या है, आप कोई हाथ लगा करके दिखाओ, आंख उठा करके दिखाओ, वो सब एक हो गए हैं। अब क्या है, अपनी जो सुरक्षा है, और जब सुरक्षित रहोगे तो खुशहाली तो रहेगी, तो उसके लिए भी काम करते हैं। उदाहरण के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका, स्विट्जरलैंड और ऑस्ट्रेलिया। तो दूसरा है सबको साथ लेकर। अब आप सोच रहे होंगे भारत का नाम नहीं आया पहले वाले में, अरे तो भैया भारत तो सबको साथ लेकर चलता है, भारत तो पूरी दुनिया को साथ लेकर के चलता है। भारत ने तो वसुधैव कुटुंबकम का नारा दिया है कि पूरा विश्व ही क्या है हमारे लिए परिवार है। तो सबको साथ लेकर मतलब क्या है, हम सब पहले से एक हैं, अब इन सबको साथ लेकर कर चलना है। हमने किसी को बुलाया नहीं भाई तू भी आजा तू भी आजा, नहीं, हम तो ऑलरेडी एक है, पर अब इन सबको साथ लेकर के चलना है। होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन, होल्ड कर करके रखना है, पकड़ करके रखना है, कोई इनमें से चला ना जाए। बड़े देश द्वारा अपनी आंतरिक विविधता को ध्यान में रखते हुए राज्यों का गठन करना और फिर राज्य और राष्ट्रीय सरकार के बीच सत्ता का बंटवारा कर देना। मतलब हम पहले से एक हैं, पर हमारे अंदर विविधताएं बहुत है, वेराइटीज बहुत है। उधर वो भाषा बोलते हैं, उधर वो खाना खाते हैं, उधर वो ड्रेस पहनते हैं। उन विविधताओं के कारण क्या करा, हमने देश को राज्यों में बांट दिया, राज्यों का गठन करा और उसके बाद एक केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच में सत्ता का बंटवारा कर दिया। यह बात यहां पर ध्यान रखना, यहां पर कभी भी राज्य है ना संघ से अलग नहीं हो सकते, संघ से कभी भी अलग नहीं हो सकते। जैसे कि भारत का उदाहरण तो भारत के लिए कल को बोले तेलंगाना बोल दे नहीं, नहीं मैं तो भारत से अलग होना चाहता हूं, ऐसा नहीं हो सकता। ये इस चीज की हमारा संविधान परमिशन नहीं देता है। क्यों? क्योंकि हम समझौते से नहीं जुड़े हैं, हम तो दिल से जुड़े हुए हैं, हम तो ऑलरेडी ही क्या है, एक थे। राज्यों की तुलना में केंद्र सरकार ज्यादा ताकतवर होती है। तो यहाँ पे क्या होता है, केंद्र सरकार को थोड़ी सी ज्यादा ताकत दी जाती है और हमारे देश में भी ऐसा है क्योंकि केंद्र को थोड़ी सी ज्यादा ताकत है। और इसके लिए जब संविधान सभा में डिबेट चल रही थी तो के एम मुंशी जी खड़े होते हैं और वो कहते हैं कि हमने केंद्र सरकार को ज्यादा ताकत इसलिए दी है क्योंकि जब भारत में जब भारत में केंद्र शक्तिशाली था तो कोई बाहर से आक्रमण नहीं कर पाया। जब पर हमारे देश में छोटे-छोटे राजाओं के अंडर में क्या है, ये देश बढ़ गया तो बहुत से ने अटैक करा और भारत को गुलाम बना लिया। तो इसलिए हम थोड़ा सा केंद्र को क्या है, शक्तिशाली बनाते हैं। तो यहाँ पे क्या है, राज्यों की तुलना में केंद्र क्या है, शक्तिशाली है, पर फिर भी ये ध्यान रखना भारत एक संघीय शासन व्यवस्था वाला ही देश है। मैंने क्या कहा था, डॉक्टर अंबेडकर ने कहा है कि जो मूल सिद्धांत है संघीय शासन व्यवस्था के संघवाद का वो है शक्तियों का विभाजन, और हमने वो शक्तियों का विभाजन करा है, तो ज्यादा कंफ्यूज मत होना। इस व्यवस्था में विभिन्न राज्यों को समान अधिकार दिए जाते हैं, पर विशेष स्थिति में किसी किसी प्रांत को विशेष अधिकार भी दिए जाते हैं। देखो इस व्यवस्था में क्या होता है, वैसे तो विभिन्न राज्यों को समान अधिकार दिए जाते हैं, ज्यादातर राज्यों को क्या होंगे, इक्वल राइट्स होंगे, बराबर के अधिकार दिए जाएंगे, पर कुछ स्थिति में क्या होता है, किसी को ज्यादा अधिकार दिए जाते हैं और किसी को कम अधिकार दिए जाते हैं। जैसे कि घर में जो सबसे छोटा है उसे बहुत कुछ खाने पीने को मिलता है, उसने लाइट भी फोड़ दी तो कोई बात नहीं बेटा, छोटा बच्चा है, छोटा बच्चा है, बड़े वाला फोड़ के दिखा दे, उसी लाइट से क्या उसी के फोड़ना शुरू कर देंगे घर वाले। तो क्या किसी को ज्यादा अधिकार होते हैं, किसी को कम अधिकार होते हैं। उदाहरण के लिए भारत, बेल्जियम और स्पेन, ये सब। अब देखिए, अब आप थोड़ी सी स्थिति को समझने की कोशिश करिएगा। स्थिति है 1947 से पहले का भारत। कब से? 1947 से पहले के भारत को समझने की कोशिश करते हैं। 1947 के समय जो भारत है वो दो भागों में बटा हुआ है, एक है ब्रिटिश भारत और एक है रजवाड़े। एक है ब्रिटिश भारत और एक है रजवाड़े। तो जो ब्रिटिश भारत है, ये ब्रिटिश भारत वो वाला भारत है जहां पर क्या है, टोटल कंट्रोल, जो पूरा का पूरा कंट्रोल है वो किसका चल रहा है, ब्रिटिशर्स का चल रहा है, अंग्रेजों का चल रहा है। वो वाला समय क्या है, वो वाला जो एरिया है वो ब्रिटिश भारत है। और इसी ब्रिटिश भारत में से क्या होते हैं, भारत के दो टुकड़े करे जाते हैं, जो क्या है, एक देश भारत बनाया जाता है और दूसरा देश पाकिस्तान बनाया जाता है। एक देश भारत बनाया जाता है, एक देश पाकिस्तान बनाया जाता है। और उन गोरों ने इतना जुल्म करा हम पर, उन गोरों ने इतना जुल्म करा हम पर कि हमें एक सीमा क्षेत्र दिया, हमें तो एक सीमा क्षेत्र दिया और इनको दो सीमा क्षेत्र दिए। जो आप बांग्लादेश देखते हो ना भैया, वो बांग्लादेश भी पाकिस्तान ही था, पर इन पाकिस्तानियों से अपना जगह तो संभलती नहीं है। और फिर हमें कहते हैं कश्मीर दे दो, और कहां से दे दो, पहले खुद का तो संभालो। और हम कहते हैं चाहे खीर, दूध की जगह हम खीर दे देंगे, पर हम कश्मीर कभी नहीं देंगे। कश्मीर से कन्याकुमारी तक भारत एक था, एक है और एक रहेगा। तो पाकिस्तान को दो सीमाएं देगी, इसी में से बांटा गया। इसका क्या हुआ, ये रजवाड़े क्या है, जहां पे राजा रानी का राज चलता है, जहां पे राजा रानी का राज चलता है। उस समय लगभग लगभग 565 रजवाड़े क्या थे, भारत में थे। और इनको बोला, इनको तीन चॉइस दी, बोला भारत में मिल जाओ, भारत में मिलना चाहते हो भारत में मिल जाओ, बोले नहीं पाकिस्तान में मिलना चाहते हो, बोले पाकिस्तान में मिल जाओ, बोले नहीं, बोले उसके बाद बोले इसमें दोनों में से ही नहीं करना चाहता तो स्वतंत्र रह जाओ। तीन चॉइस दी, मतलब यहां पे पूरी तरीके से जला तो दिया ही, उसके ऊपर नमक छिड़कने का काम भी किसने करा है, उन गोरे लोगों ने करा है। बोला भारत में मिल जाओ, और मिल क्या जाओ, भारत के ही थे, तुम तो बाद में आए हो और तुम चॉइस देने वाले होते हो। बोला भारत में मिल जाओ, बोले नहीं, बोले पाकिस्तान मिल जाओ, बोले नहीं, बोले स्वतंत्र रह जाओ। तो डिमांड उठने लगी स्वतंत्र होने की। तो भैया फिर हमारे यहाँ पे क्या है, एक शेर ने एंट्री ली, वो शेर कौन है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे। और उन्होंने बोला कोई अलग नहीं होगा, सबको सब भारत में मिलना पड़ेगा, और नहीं मिले ना तो बापू वाली डंडी लाऊंगा एक दिन और सबको है ना पीटता पीटता मिला लूंगा, और सबको भारत में मिला लेते हैं।
ब्रिटिश भारत, इन क्षेत्रों में पूर्ण रूप से अंग्रेजों का शासन था। इस क्षेत्र का विभाजन कर दिया गया, दो भागों में बांट दिया गया, भारत और पाकिस्तान। रजवाड़े, जहां राजा रानी द्वारा राज किया जाता था, रजवाड़ों को चुनने या चयन करने का अवसर दिया गया। तो रजवाड़ों को चुनने या चयन करने का अवसर दिया गया। भारत में मिल जाए पहली चॉइस, दूसरी पाकिस्तान स्वतंत्र में मिल जाए, जो नया पाकिस्तान बना उसमें मिल जाए, और तीसरा स्वतंत्र राष्ट्र बन जाए, अपना अलग से राष्ट्र बन जाए। अब इसमें आप देखिएगा जितना भी आपको येलो वाला पोर्शन दिख रहा है ना, ये सभी क्या है, प्रिंसली स्टेट्स है, मतलब रजवाड़े हैं। रेड वाला जो दिख रहा है वो क्या है, ब्रिटिश प्रोविंसेस है, या वो क्षेत्र है जहां पर ब्रिटिश भारत है, ब्रिटिश का पूरी पूरी हुकूमत चलती थी। रजवाड़ों पर भी वो उनकी हुकूमत थी, पर जितनी ब्रिटिश भारत पे थी उतनी रजवाड़ों पे नहीं थी। रजवाड़ों पे थोड़ी छूट दे रखी थी, उनको टैक्स ले लेते थे और बाकी छोड़ देते थे। तो अब आप देखिए इसी वाले भाग में से, रेड वाले भाग में से क्या करा है, दो भाग करें, एक भारत और एक पाकिस्तान। अब ये वाला जो भाग है ये तो आज भी आपको पाकिस्तान देखने को मिलता है, ये तो आज भी आपको क्या है, पाकिस्तान देखने को मिलता है। तो ये उस समय क्या कहा जाता था, पश्चिमी पाकिस्तान कहा गया, पश्चिम पाकिस्तान। और ये जो बांग्लादेश आज देखने को मिलता है ये उस समय क्या था, पूर्व पाकिस्तान, पश्चिम पाकिस्तान और पूर्व पाकिस्तान। और जो बीच वाली सीमा है, जो बीच वाली टेरिटरी है, ये किसकी थी, ये भारत की थी। इसमें बहुत से रजवाड़े थे, तो इसलिए क्या है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने सबको मिलाया, इसीलिए हम उन्हें लौह पुरुष कहते हैं, क्योंकि बिल्कुल लोहे की तरह भारत को मजबूत कर गए और क्या है, सभी को मिला लिया और भारत को बहुत बड़ा बनाया। अब क्या हुआ, बाद में ये इन्हीं पर अत्याचार करने लगे। इन वालों ने बोल दिया, ये वाले भी किसके पास आए, भारत के पास आए, बोले बचा लो बचा लो बचा लो। तो बोले तुम क्यों अलग हुए थे, पहले भारत में थे ना, अच्छे से थे ना। बोले ठीक है। उस समय इंदिरा गांधी जी की सरकार थी, उन्नीस सौ इकहत्तर में लड़ाई होती है भारत पाकिस्तान की और पाकिस्तान को धूल चटा देते हैं, बिल्कुल जो अच्छी वाली मिट्टी है ना वो चटा करके आते हैं भारत की सेना, और चटा देती है और यहाँ से उन्हें आजाद करा लेती है, और वो देश उस दिन से क्या बन जाता है, बांग्लादेश बन जाता है। भारतीय संविधान ने भारत को राज्यों का संघ घोषित किया है। राज्यों का संघ का मतलब क्या है कि भाई यहां पे आपको मैं बता देता हूं, राज्यों का संघ और एक होता है संघ राज्य। संघ राज्य में क्या होता है, जो हमने पढ़ा सात आकर संघ वाली जो नीति है ना कि भाई तू भी आजा तू भी आजा, वो वाला है संघ राज्य। तो वहां पे क्या होता है, जो भी राज्य जुड़ रहे हैं वो समझौते के आधार पर जुड़ रहे हैं और वो राज्य संघ से अलग हो सकते हैं। पर राज्यों का संघ में क्या है, साथ लेकर वाली नीति है। यहाँ पर क्या है, हम समझौते से नहीं जुड़े, हम दिल से जुड़े हुए हैं और कोई भी राज्य क्या है किसी से अलग नहीं हो सकता है। और अनुच्छेद वन जो हमारे संविधान का है उसमें कहा गया है इंडिया that is Bharat. तो इंडिया के दो ही नाम जो है संवैधानिक तौर पर हैं कि इंडिया और भारत। जो इंडिया है वही भारत है और वो क्या है, एक राज्यों का संघ होगा जिसमें क्या है कि कोई भी राज्य भारत संघ से अलग नहीं हो पाएगा।
केंद्र और राज्य सरकारों के विधायी अधिकार, देखो क्या लिखा हुआ है, विधायी अधिकार। विधायी मतलब जो विधायिका जो कानून बनाती है, तो ये कौन सा अधिकार है? कानून बनाने के लिए अधिकार है, लॉ बनाने के लिए अधिकार है। किस किस के बीच में? केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में है। तो हमने पढ़ा ना, दोनों के पास बराबर की शक्तियां है, तो दोनों का देखते हैं। इसमें तीन सूची आपको पढ़नी है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तीनों सूचियों में क्या है, अधिकार बताए गए। सबसे पहले संघ सूची, विषय प्रतिरक्षा, विदेशी मामले, बैंकिंग, सुधार, संचार और मुद्रा जैसे राष्ट्रीय महत्व के विषय। तो इस संघ सूची में ये वाले विषय और बहुत से विषय इसमें आते हैं। अब देख, प्रतिरक्षा डिफेंस है, तो ये कौन संभालेगा, कौन संभालेगा, क्यों? पूरे देश के लिए इन मामलों में एक तरफ की नीतियों की जरूरत होती है। अधिकार क्षेत्र, संघ क्षेत्र में वर्णित विषयों के बारे में कानून बनाने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ केंद्र सरकार को है। संघ सूची, तो हम केंद्र सरकार को संघ सरकार भी कहते हैं, तो संघ सरकार, केंद्र सरकार, समझ जाना जो संघ सूची में लिखे हुए मुद्दे हैं उन पर कौन कानून बनाएगा, संघ सरकार कानून बनाएगी। कौन कौन से प्रतिरक्षा डिफेंस, अरे भैया हमला कर दे चाइना तो वेट थोड़ी करेंगे, उनको तो क्या है बिल्कुल डिशुम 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 मारना है। विदेशी मामले, भैया पाकिस्तान के साथ कैसा संबंध होगा कौन डिसाइड करे, केंद्र सरकार डिसाइड करे। अमेरिका के साथ कैसा करना है ये डिसाइड करे। हमारी जो मुद्रा है, हमारी जो बैंकिंग पॉलिसी, ये सब जो डिसाइड करने का काम है ये सिर्फ और सिर्फ किसका है, केंद्र सरकार का काम है। इनको ये हमने संघ सूची में क्यों डाले हमारे संविधान निर्माताओं ने, क्यों? क्योंकि पूरे देश पे एक जैसी नीति चाहिए। अब मान लो नोट अलग अलग होते हैं, <laughs> 2000 के नोट, राजस्थान तो बोले नहीं नहीं यार हम गांधी जी के नहीं, हम तो भगत सिंह जी की फोटो लगाएंगे। हाँ, फिर महाराष्ट्र वाले नहीं नहीं हम तो बाबा साहब अंबेडकर की लगाएंगे। फिर कोई बोलता हम राजगुरु सुखदेव जी की लगा देंगे। कोई बोलता ऐसे कर करके सारी जगह नोट अलग हो जाते हैं। कोई कहीं पर मान लो राजस्थान बोलता हम तो 2000 का नोट ही नहीं चलाना चाहते, <laughs> हम तो 500 हज़ार का ही नोट चलाएंगे, उसके अलावा कोई नोट नहीं चलाएंगे। तो अब मान लो कि मैं दिल्ली में बैठा हूँ, दिल्ली से कल को मुझे झारखंड घूमने जाना है, तो भी मेरी क्या है करेंसी चेंज हो जाएगी, तो चलेगा क्या काम? ऐसा नहीं चलेगा। पूरे देश में सेम नीति चाहिए, पूरे देश में सेम पॉलिसी चाहिए, इसलिए ये क्या है, और पूरे देश को जो कंट्रोल करती है वो केंद्र सरकार करती है। तो जो भी संघ सूची में जितने मुद्दे आएंगे वो केंद्र सरकार का अधिकार क्षेत्र है, उस पर अधिकार किसका है, केंद्र सरकार का है। यह भारत का संसद है, क्योंकि कानून कौन बनाती है, भारत की संसद ही बनाती है। अब राज्य सूची, नाम से पता चल गया होगा, राज्य सरकार बनाएगी। विषय पुलिस, व्यापार, वाणिज्य, कृषि और सिंचाई जैसे प्रांतीय और स्थानीय महत्व। क्यों? क्योंकि हर राज्य की नीति अलग अलग होती है। जैसे कि पुलिस की आपने देखा होगा, बंगाल की पुलिस सफेद कपड़े पहनती है और बाकी की खाकी। अधिकार क्षेत्र राज्य सूची में वर्णित विषयों के बारे में कानून बनाने का काम सिर्फ और सिर्फ किसका है, राज्य सरकार का है। यह विधानसभा दिखाई गई है जो कि राज्यों में होती है। अब आ जाते हैं समवर्ती सूची। जब भैया केंद्र सरकार अपना काम कर ले, राज्य सरकार अपना काम कर ले, तो फिर समवर्ती सूची की जरूरत कहां पड़ गई, ये किसके लिए बनाई गई है, तो ये समझते हैं। विषय है इसमें शिक्षा, वन, मजदूर संघ, विवाह, गोद लेना, उत्तराधिकार जैसे विषय होते हैं। केंद्र के साथ राज्य सरकार की साझी दिलचस्पी में आते हैं। अधिकार क्षेत्र, इन विषयों पर कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों को ही है। अब ये जितने भी मुद्दे आपको दिखाए ना भाई, शिक्षा हो गया, वन हो गया, विवाह का हो गया, गोद लेना, उत्तराधिकार। उत्तराधिकार का मतलब होता है आज मैं हूं और मेरा बेटा है तो मेरे मरने के बाद मेरा जो जितने भी संपत्ति है कौन संभालेगा, तो वो मेरा बेटा, उसका उत्तराधिकार होता है। तो ये जो सारे मुद्दे हैं ना, इनमें दोनों कानून बना सकते हैं, केंद्र सरकार भी बना सकती है और राज्य सरकार भी बना सकती है। दोनों की साझी दिलचस्पी है, दोनों को इसमें मजा आता है, दोनों का इसमें दिल लगा हुआ है कि नहीं नहीं शिक्षा पे तो जो काम करे हम लोग ही करें। तो ये जो सर, इसमें क्षेत्र, अधिकार क्षेत्र दोनों का है, केंद्र सरकार और राज्य सरकार का। पर अभी मैंने क्या कहा कि भारत में तो केंद्र सरकार शक्तिशाली है, भारत में केंद्र सरकार जो है वो शक्तिशाली है, इसलिए क्या होगा, लेकिन जब दोनों के कानूनों में टकराव हो तो केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया कानून ही मान्य होगा। पर मान लो केंद्र सरकार और राज्य सरकार के कानूनों में टकराव हो गया, दोनों बोलते नहीं हमारा कानून बेस्ट है, तो फिर केंद्र सरकार का ही कानून हमें मानना पड़ेगा। जो कानून वो बनाएंगे, जो कानून की किताब में वो लिखेंगे, वही हमें मानना पड़ेगा। इन विषयों के अलावा और कोई विषय हो तो बाकी बचे विषय केंद्र सरकार का अधिकार क्षेत्र होते हैं। मतलब और कोई विषय भी बाकी हो गया जो संविधान बनने के बाद ऐड हुआ हो तो वो भी केंद्र सरकार का ही विषय है, जैसे कि कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और इत्यादि। अब आ जाते हैं विशेष दर्जा प्राप्त राज्य। हमने देखा था कि सात लेकर संघ में भारत का नाम आता है, और सात लेकर संघ में क्या होता है, वैसे तो सभी राज्यों को बराबर अधिकार दिए जाते हैं, पर किसी को ज्यादा किसी को कम। तो हम विशेष दर्जा प्राप्त राज्यों के बारे में पढ़ रहे हैं, जिन राज्यों को कुछ विशेष क्या है दर्जा है, विशेष उनको क्या है छूट दी गई है। भारतीय संघ के सभी राज्यों को भी बराबर अधिकार नहीं है, बिल्कुल भी बराबर नहीं है। कुछ राज्यों में विशेष दर्जा प्राप्त है, कुछ राज्यों को ज्यादा अधिकार हमने दिए हैं। उनके नाम क्या क्या है, महाराष्ट्र, गुजरात, असम, सिक्किम, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, आंध्र प्रदेश, गोवा, अरुणाचल प्रदेश और कर्नाटक। देखो इन सबको जो अधिकार दिए गए हैं वो अनुच्छेद 371 के तहत दिए गए हैं। अनुच्छेद 371 का मतलब है जो कि एक संविधान का एक कानून है, एक आर्टिकल है, तो उसके तहत दिए गए। इसमें इनको ये बोला गया है विशेष अधिकार का मतलब ये है आपकी संस्कृति को बचाने के लिए, आपकी सामाजिक व्यवस्था को सही रखने के लिए, और यहाँ तक कि इसमें यह होता है कि सरकार क्या है, कहीं वो क्षेत्र पिछड़ा हुआ है तो उसके लिए राष्ट्रपति एक विशेष बोर्ड का गठन कर दे जो उसका विकास करे। और बाकी मान लो कि जैसे केंद्र सरकार है दूसरे राज्यों को जब ग्रांट देता है, उधार देता है, तो बोल देगा कि भाई आप सब मुझे क्या करना, 70% है ना लौटा देना। केंद्र सरकार बोलेगा 70% लौटा देना और 30% हमारी तरफ से मान लेना। और पर इन विशेष दर्जा प्राप्त राज्यों को क्या बोलेगा कि 90% रख लेना और 10% हमें लौटा देना। क्यों? क्योंकि ये विशेष दर्जा प्राप्त राज्य है, ये क्या है, थोड़े से बैकवर्ड है, थोड़े से पिछड़े हुए हैं, इसलिए। विशिष्ट सामाजिक तथा ऐतिहासिक परिस्थितियों के कारण भारत के संविधान के कुछ प्रावधानों अनुच्छेद 371 के तहत विशेष शक्तियों का लाभ उठाते हैं। तो सामाजिक और ऐतिहासिक परिस्थितियों के कारण, इनके सामाजिक और ऐतिहासिक परिस्थिति क्या है, थोड़ी सी बैकवर्ड है, पिछड़ी हुई है, उसके कारण। अब आप सब सोच रहे होंगे जम्मू कश्मीर का नाम नहीं आया, तो जम्मू कश्मीर का जो नाम आता था वो धारा 370 में आता था, और ये तो जम्मू कश्मीर का तो बिल्कुल मामला ही अलग था। मतलब क्या है कि वहां की लड़कियों से शादी नहीं कर सकते, वहां जमीन नहीं खरीद सकते, वहां काम धंधा नहीं कर सकते, दूसरा कुछ भी नहीं कर सकते, वहां का जो संविधान है वो वहां का अलग चल रहा है, वहां का झंडा अलग चल रहा है, तो वो बिल्कुल ही अलग था। तो उसको क्या है, 5 और 6 अगस्त 2019 को, 5 और 6 अगस्त 2019 को भारत की संसद हटा देती है उस अनुच्छेद को और जम्मू कश्मीर को क्या है, दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट देती है, एक जम्मू कश्मीर और एक लद्दाख। अभी हम केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में भी पढ़ेंगे। ये विशेष शक्तियां स्वदेशी लोगों को, जो वहां के लोग हैं, उनको दी गई है। उनकी संस्कृति सरकारी सेवाओं में रोजगार के भूमि अधिकारों के संरक्षण के संबंधों में स्पष्ट रूप से उपयोगी है। तो वहां की संस्कृति बचाने के लिए, वहां के लोगों को सरकारी नौकरियों में पहले प्राथमिकता देने के लिए, वहां की भूमि को बचाने के लिए ये विशेष प्रावधान किसने, संविधान ने उनके लिए करे। अब आ जाते हैं केंद्र शासित प्रदेश पर। भारतीय संघ की कई इकाइयों को बहुत ही कम अधिकार प्राप्त है। अब किसी को ज्यादा तो किसी को कम, तभी तो बराबरी होगी। ये ऐसे छोटे इलाके हैं जो अपने आकार के चलते स्वतंत्र प्रांत नहीं बन सकते और नहीं किसी मौजूद प्रांत में विलीन करना संभव है। ना तो इनको हम पूरा एक बड़ा राज्य बना सकते हैं और ना इनको क्या है बिल्कुल किसी में मिला सकते हैं। तो ये बिल्कुल ऐसी स्थिति में आ गए, ना तो इधर के ना इधर के, तो इसलिए इनको क्या बोला, केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। इन क्षेत्रों को स्वतंत्र राज्यों की तरह वाले अधिकार प्राप्त नहीं है, तो जैसे स्वतंत्र राज्य है उन वाले अधिकार इनको प्राप्त नहीं होते। इन इलाकों का शासन चलाने का विशेष अधिकार केंद्र सरकार को होता है। तो इन इलाकों पर भी जो शासन करेगी वो कौन करेगी, केंद्र सरकार करेगी। देखो केंद्र सरकार जहां पर शासन करती है, जिस प्रदेशों पर शासन करती है, उसे क्या कहा जाता है, केंद्र शासित प्रदेश कहा जाता है। अब आप कहोगे पूरे भारत पे ही केंद्र सरकार शासन कर रही है, तो मेरी बात सुनो कि जो राज्यों के पास अपनी शक्तियां हैं, हमारे देश में कितने राज्य हैं, 28 राज्य हैं, तो राज्यों के पास जो अपनी शक्तियां हैं ना, वो शक्तियां इन केंद्र शासित प्रदेशों के पास नहीं होती है। उन शक्तियों का प्रयोग जो कर रही है वो केंद्र सरकार कर रही है। जो भी राज्य के अंडर लिखे हुए हैं, राज्य सूची में नाम लिखे हुए हैं कि ये काम करने हैं, तो यहाँ के लिए वो काम कौन करती है, केंद्र शासित प्रदेश के लिए केंद्र सरकार काम करती है। इसीलिए बोला है केंद्र शासित प्रदेश। और ये केंद्र शासित प्रदेश या इंग्लिश में हम यूनियन टेरिटरीज कहते हैं, ये कितनी है, ये 8 है। और ये जो आपको दिख रहा है ये भारत का इंडिया गेट है। बंटवारे में बदलाव की प्रक्रिया, कौन सा बंटवारा, जो बंटवारा कर रखा है शक्तियों का केंद्र सरकार और राज्य सरकार, अगर इसमें बदलाव करना हो, चेंजेस करना हो, तो उसकी प्रक्रिया क्या है, उसका प्रोसेस क्या है, वो जान लेते हैं। अधिकारों के इस बंटवारे में बदलाव करना आसान नहीं है, क्योंकि यह हमारे संविधान की बुनियादी बात है, और जो बुनियाद हो, जो मौलिक हो, जो बेसिक हो, उसको क्या है, अकेले केंद्र सरकार भी नहीं बदल सकती और अकेले राज्य सरकार भी नहीं बदल सकती। इसमें बदलाव के लिए संसद और राज्यों की विधायिका, तो राज्यों की विधायिका कौन है, विधानसभा, तो उनकी भी हमें आवश्यकता होती है। पहले संसद के दोनों सदनों में दो तिहाई बहुमत से मंजूर कराना होता है। दोनों सदन, दो सदन कौन कौन से थे, लोकसभा। अब इस लोकसभा में कितनी, 545 सीटें, इसका दो तिहाई बोला है, इसका दो तिहाई बोला है, लगभग लगभग 360 लोग हाँ करें तो बात बने। उसके बाद भैया राज्यसभा में आ जाओ, राज्यसभा में सीटें हैं 245, इसका भी दो तिहाई, तो लगभग लगभग मैं बोल देता हूं 160, ठीक है। तो 360 और 160, 420, 520 क्या है, 520 लोग पहले हाँ करें, उसके बाद राष्ट्रपति साहब साइन करें। यहां पर भी मामला नहीं रुका है, यह तो सिर्फ और सिर्फ किसकी है, केंद्र सरकार की जो नीति है वही आई है। अभी हमें किसकी है, राज्यों की भी मंजूरी लेनी है। फिर उसके बाद कम से कम आधे राज्यों की विधानसभाओं से उसे मंजूरी मिलना आवश्यक है। हमारे टोटल राज्य कितने हैं, 28 है, और 28 के 28 में क्या है, विधानसभा है, तो उनमें से कम से कम आधे से ज्यादा, मतलब कम से कम 15 राज्यों की विधानसभा क्या बोल दे, हाँ पास कर दो, हाँ पास कर दो, हाँ पास कर दो, तब जाकर के क्या होगा, इसमें बदलाव होगा। शक्तियों के बंटवारे के संबंध में कोई विवाद होने की हालात में फैसला उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय में ही होता है। अब मान लो कोई लड़ाई हो गई, कोई विवाद खड़ा हो गया, तो कौन रोल प्ले करेगा, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, यही अपना भूमिका निभाएंगे। सरकार चलाने और अपनी जिम्मेदारियों का निर्वाह करने के लिए राजस्व की उगाही के संबंध में केंद्र और राज्य सरकारों को कर लगाने और संसाधन जमा करने के अधिकार होते हैं। ये बात हम जान चुके हैं कि राजस्व के लिए, रेवेन्यू के लिए दोनों के जो सोर्सेज हैं, सोर्स अलग-अलग हैं, वो अलग-अलग जगह पर से कर लगा सकते हैं, कर ले सकते हैं और चार्जेस लगा सकते हैं। तो ये सब क्या होता है, फिक्स होता है। ये है भारत का सुप्रीम कोर्ट, सर्वोच्च न्यायालय। अब आप चाहते हैं संघीय व्यवस्था कैसे चलती है, संघीय व्यवस्था चलेगी कैसे? हम बार बार कह रहे हैं हमारा भारत संघीय व्यवस्था वाला देश है, संघवाद है हमारे भारत में, तो ये व्यवस्था चलती कैसे, कैसे काम करती है? भारत में संघीय व्यवस्था के सफलता के कारण क्या क्या है? संवैधानिक प्रावधान जरूरी है पर इतना ही पर्याप्त नहीं है। संवैधानिक प्रावधान होना जरूरी है, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ होना जरूरी है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ होगा तभी तो हम मानेंगे, तभी तो हम उसे फॉलो करेंगे। पर देखो सिर्फ और सिर्फ मान लो आज आप टाइम टेबल बना लो कि भैया मैं कल से 5 बजे उठूंगा या उठूंगी, कल से 5 बजे उठूंगा या उठूंगी, आपने लिख लिया, पूरा टाइम टेबल बना लिया कि कल से तो कुछ भी हो जाए, आंधी आए या तूफान आए, 8 घंटे पढ़ूंगा। अब 8 घंटे पढ़ूंगा लिख दिया, पर ये लिखने से काम चल जाएगा क्या? अरे भैया कल आपको उठना भी पड़ेगा 5 बजे, कल आपको पढ़ना ही पड़ेगा 8 घंटे, पर कल आप उठे 8 बजे, मम्मी ने बोला बेटा 5 बजे उठ रहा था, हाँ मम्मी कल से करूंगा। तो सिर्फ और सिर्फ लिखा हुआ जरूरी नहीं है, मन में भाव होना चाहिए कि हमें ये काम करना है। सफलता का मुख्य श्रेय यहाँ की लोकतांत्रिक राजनीति के चरित्र को देना होगा। तो जो यहाँ की हमें राजनीति है उसके चरित्र को देना होगा। वो कैसे? एक तो संघवाद की भावना, यहाँ के नेताओं में, यहाँ की पार्टियों में और यहाँ की सरकारों में संघवाद की भावना है। वो केंद्र सरकार राज्य सरकार को बीच बीच में दखलंदाजी नहीं करती और राज्य सरकार केंद्र सरकार के नहीं करती। विविधता का आदर, हमारे यहाँ पे इतनी विविधता है, भाषाओं की, धर्म की, रंग की, सबकी क्या है आदर करते हैं, सबकी रेस्पेक्ट करते हैं, हम इज्जत करते हैं सबकी। संग संग रहने की इच्छा, तो केंद्र सरकार और राज्य सरकार क्या है, सब एक साथ रह करके काम करना चाहती है, सब मिलजुल करके काम करना चाहती है और सब साथ साथ रहना चाहती है।
अब पहला आधार है वो है भाषाई राज्य। ऐसे राज्य जो भाषा के आधार पर बने हो, मतलब तुम तमिल बोलते हो तुम्हारा अलग, तुम मलयालम बोलते हो तुम्हारा अलग, तुम मराठी बोलते हो तुम्हारा अलग, भाषा के आधार पर हमने क्या है राज्य बना दिए। ऐसा ये सुनिश्चित करने के लिए किया गया कि एक भाषा बोलने वाले लोग एक ही राज्य में आ जाए। अब देखो ऐसा नहीं है कि तमिलनाडु में तमिल बोलने वाले हैं तो कोई दूसरा नहीं जा सकता, जा सकता है, पर वहां पे जो मुख्य बहुसंख्यक है ना वो तमिल बोलने वाले लोग हैं। तो एक भाषा बोलने वाले एक राज्य में आ जाए तो उनकी संस्कृति, उनकी विचारधारा, उनकी शिक्षा वो वहां पर बची रहे। ऐसा ना हो कि वो कल को अलग अलग हो जाए और हम भूल जाए कि तमिलों की भी कोई संस्कृति थी, उनका भी कोई साहित्य था। तो इसको बचाने के लिए सरकार ने ऐसा करा है। राज्य के गठन के आधार, किस किस आधार पर हम राज्यों का गठन कर सकते हैं? भाषा के आधार पर कर सकते हैं, संस्कृति के आधार पर कर सकते हैं, भूगोल के आधार पर कर सकते हैं और जातीयता या एथनिसिटी के आधार पर भी कर सकते हैं। जातीयता में ये ऊपर वाले सभी मुद्दे आ जाते हैं। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे चित्र दिखा रहा हूँ, ये किसका है? उत्तर प्रदेश का <coughs> चित्र। ये पहले क्या है, उत्तर प्रदेश, पूरा उत्तर प्रदेश ही हुआ करता था 2000 से पहले। 2000 से पहले पूरा उत्तर प्रदेश था, पर इसमें अब क्या करा, ये ऊपर से इसको उत्तराखंड बना दिया और अब सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश के पास क्या बचा है, ये वाली जो रेखा है उत्तर प्रदेश की, ये वाली उत्तर प्रदेश की रेखा रह गई और ये वाला जो बन गया है ये बन गया है हमारे उत्तराखंड। अब उत्तराखंड को जो बनाया है वो किस आधार पर बनाया है? भूगोल के आधार पर बनाया है, भौगोलिक स्थिति के आधार पर बनाया है। उत्तर प्रदेश कैसा है? मैदानी इलाका है, वहां पे नदियां बहती है, मैदान है वहां पे। और उत्तराखंड कैसा इलाका है? पहाड़ी इलाका है, ठंडा मौसम है, बिल्कुल बर्फबारी, बढ़िया मौसम, शानदार मौसम होता है। तो भूगोल के आधार पर क्या है, इनको बांट दिया। दूसरा यहाँ पर आप आ जाओ, 2014 में जिसका बनाया था, तो ये आंध्र प्रदेश है, पहले पूरा ही क्या था, आंध्र प्रदेश था। फिर इसमें से बाद में 2014 में क्या करा गया, इसे तेलंगाना बनाया दिया गया। कितनी तारीख को? 2 जून 2014 को। 2 जून 2014 को क्या बना दिया गया, तेलंगाना बना दिया गया। ये भी क्या है, भाषाई आधार पर ही बनाया गया। उदाहरण नागालैंड, उत्तराखंड, झारखंड, बहुत से उदाहरण आप देख सकते हैं। अब 1947 से भारत में, 1947 से भारत में क्या हुआ, अनेक पुराने प्रांत गायब हो गए। अब क्या थे, जो प्रांत जो बने हुए थे, जो प्रोविंस बने हुए थे, वो अंग्रेजों के बनाए हुए थे। अंग्रेजों ने तो क्या अपने हिसाब से जैसे चाहे वैसे बना दिया, पर हमें तो अपने हिसाब से सेटलमेंट करना था। तो 1947 से क्या हुआ, अनेक पुराने जो प्रांत थे, जो पुराने राज्य, वो गायब कर दिए गए और नए राज्य बना दिए गए। कई नए प्रांत बनाए गए, तो बहुत से नए बन गए, पुराने हट गए, नाम ही बदल गया उनका। कई प्रांतों की सीमाएं, क्षेत्रों और नाम बदल दिए गए। जैसे कि अब आप देखो 1947 के बाद 2000 में भी क्या हुआ, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड पहले एक ही था, अब इनकी सीमा भी बदल गई, नाम बदल गए। उत्तर प्रदेश का वही रह गया और उत्तराखंड का बदल गया। उत्तराखंड का भी शुरुआत में उत्तरांचल था, फिर उत्तराखंड हुआ। और उत्तर प्रदेश का 1950 से पहले तक बच्चों यूनाइटेड प्रोविंस नाम था, तो उस समय भी यूपी बोला जाता था और अभी भी यूपी ही बोला जाता है, पर 1950 तक यूनाइटेड प्रोविंस नाम था।
भाषावार राज्य बनाने से देश ज्यादा एकीकृत और मजबूत हुआ। जब क्या है, सभी भाषाओं को इज्जत मिली, सभी भाषाओं को लगा नहीं देश में क्या है हमारी इज्जत है, हमें क्या है स्थान दिया जा रहा है, तो भाषावार राज्य बनाने से क्या हुआ, देश और भी एकीकृत हुआ, इंटीग्रेट हो गया, एक मजबूत देश बन गया, सब एक होकर के रहने लगे, मजबूत हुआ। प्रशासन भी पहले की अपेक्षा कई ज्यादा सुविधाजनक हो गया। तो अब क्या है, तमिल वाले जो लोग हैं वो अपना प्रशासन संभाल लेते हैं, मलयालम वाले अपना, मराठी अपना, सबका प्रशासन का भी जो काम है वो आसान हो गया। अब सरकार को पता है यार ये तमिलनाडु में ही काम जाएगा तो तमिलनाडु में उसकी भाषा के अनुसार भी उनको क्या है काम दिया गया। अब आ जाते हैं भाषा नीति पे। भाषा के आधार पर आपने राज्य बनाए तो आपकी भाषा नीति क्या है, आपकी लैंग्वेज पॉलिसी क्या है, आप कौन सी लैंग्वेज को प्रेफर करते हो कि यही लैंग्वेज क्या है हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। हमारे संविधान में किसी एक भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा नहीं दिया गया है। हमारे संविधान ने किसी को भी राष्ट्रभाषा का दर्जा नहीं दिया गया है कि भाई सबसे ज्यादा जो देश की भाषा है वो यही है, नहीं बोला गया। हिंदी को राजभाषा माना गया, पर हिंदी सिर्फ चालीस फीसदी लगभग भारतीयों की मातृभाषा है। तो राजभाषा ऑफिशियल जो लैंग्वेज है वो हिंदी को माना गया, पर सिर्फ और सिर्फ चालीस फीसदी लोग ही हिंदी बोलते हैं, जो साठ फीसदी है वो हिंदी नहीं बोलते। तो ये चालीस फीसदी लोगों के अलावा के भी हमें सोचनी थी, इसलिए संविधान में हिंदी के अलावा अन्य इक्कीस भाषाओं को अनुसूचित भाषा का दर्जा दिया गया। मतलब अगर टोटल आपसे पूछा जाए कि टोटल कितनी भाषाओं को अनुसूचित करा गया है संविधान में, तो बाईस भाषाओं को करा गया है। अब इसका मतलब क्या है, इनमें से भाई आप चाहो जिस भाषा में अपना काम कर सकते हो, आप एग्जाम दे सकते हो, ठीक है, आप गवर्नमेंट जॉब कर सकते हो, अपने अपने राज्यों में काम कर सकते हो, ये काम हो सकते हैं सिर्फ और सिर्फ इन बाईस भाषाओं में। केंद्र सरकार के किसी पद का उम्मीदवार इनमें किसी भी भाषा में परीक्षा दे सकता है, बशर्त उम्मीदवार उसको विकल्प के रूप में चुने। मान लो कि भाई मेरी इच्छा है कि मैं संस्कृत में एग्जाम दूं, मेरी इच्छा है कि मैं संस्कृत में एग्जाम दूं, हाँ बिल्कुल दे सकता हूं, बस जरूरत यह है कि मैं उसको चुनूं, विकल्प में चुन लूं कि हाँ मुझे संस्कृत में एग्जाम देना है। राज्यों की भी अपनी राजभाषाएं हैं और राज्यों की भी क्या है अपनी अपनी राजभाषाएं, हर राज्य की क्या है अपनी अपनी अलग अलग राजभाषाएं, वो उसी राज्य में उसी राजभाषा में काम होता है। किसी की जैसे हिंदी हो सकती है, किसी की तमिल हो सकती है, तो अलग अलग हो सकती है। राज्यों का अपना अधिकांश काम अपनी ही राजभाषा में होता है। संविधान के अनुसार सरकारी कामकाज की भाषा के तौर पर अंग्रेजी का प्रयोग उन्नीस सौ पैंसठ में बंद हो जाना चाहिए था। तो संविधान ने बोला था अंग्रेजी का जो प्रयोग है वो उन्नीस सौ पैंसठ में बंद कर देना, उन्नीस सौ पैंसठ के बाद हिंदी को चलने देना। परंतु गैर हिंदी भाषी प्रदर्शन मांग की कि अंग्रेजी का प्रयोग जारी रखा जाए तमिलनाडु में, तो प्रदर्शन ने उग्र रूप ले लिया। अब क्या होता है, जो भारत के जो दक्षिणी राज्य हैं, इन दक्षिणी राज्यों को क्या है हिंदी बिल्कुल भी नहीं आती, तो उनको हिंदी बिल्कुल भी नहीं आती, इसलिए हम उन्हें क्या कहते हैं गैर हिंदी भाषी प्रदेश कहते हैं। क्या उन्हें हिंदी नहीं आती है तो गैर हिंदी है, तो उनको नहीं आती। अब वो कह रहे हैं कि भाई अगर हमें कोई केंद्र सरकार से काम पड़ गया, पूरे देश का काम है, तो हम तो क्या हमारी भाषा जानते हैं, क्या इंग्लिश जानते हैं। अब अगर आप इंग्लिश को ही बंद कर दोगे तो फिर कैसे काम चलेगा। और तमिलनाडु में तो ये क्या उग्र प्रदर्शन हो गया, मतलब हिंसक हो गई, हिंसा होने लगी। तो उसके बाद सरकार ने क्या करा, केंद्र सरकार ने हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी को राज्य के कामों में प्रयोग की अनुमति देकर इस विवाद को सुलझा दिया। देखो अब यहाँ जरूरत थी, संविधान ने बोला उन्नीस सौ पैंसठ के बाद बंद कर देना, पर यहाँ पे क्या था, चरित्र था हमारी राजनीति का कि नहीं नहीं भाई विविधताओं का आदर होना चाहिए, हमारे देश की जो एकता है वो बनी रहनी चाहिए। और फिर भी सरकार ने ये बोला कि ठीक है कोई बात नहीं है, हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी को भी हम जारी रखेंगे।
राजभाषा के रूप में हिंदी को बढ़ावा देने की भारत सरकार की नीति बनी हुई है, पर बढ़ावा देने का मतलब यह नहीं है कि केंद्र सरकार उन राज्यों पर भी हिंदी को थोप सकती है जहां लोग कोई और भाषा बोलते हैं। तो केंद्र सरकार की नीति है, पॉलिसी है कि हम हिंदी को क्या है ज़्यादा ज़्यादा बढ़ावा दें, उसे क्या है बढ़ाएं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं। पर उसका मतलब ये नहीं है कि जिन लोगों को हिंदी नहीं आती उनके ऊपर भी हम थोप दें कि आप हिंदी बोलो, आप हिंदी बोलो, ऐसा काम नहीं है। और सरकार की ऐसी कोशिश होती है सभी भाषाओं को बचाने की कि मतलब अभी भी दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस की बात है, एक भाषा का आखिरी इंसान बचा था, सरकार ने उसकी पूरी लिपि लिखवाई है, उसके सारे शब्द लिखवाए, जिससे कि आने वाली पीढ़ियों को हम क्या बता सके कि हमारे पास इतनी भाषाओं का रिकॉर्ड है। हमारा भारत सच में बहुत उदारवादी है, हमारे भारत की सरकारें उदारवादी हैं, हर एक एक भाषा, एक एक विविधता के बारे में, हर एक एक की संस्कृति के बारे में सरकारें सोचती हैं। अब आ जाते हैं केंद्र और राज्य संबंध। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो इन्हीं की है भैया, क्योंकि रिश्ता तो इन दोनों को ही निभाना है, केंद्र राज्य का संबंध तो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इन्हीं के बारे में हमें जानना है। काफी समय तक हमारे यहाँ एक ही पार्टी का केंद्र और अधिकांश राज्यों में शासन रहा। तो काफी समय तक जो एक ही पार्टी है वो कौन सी है, कांग्रेस है। तो कांग्रेस का लंबे समय तक क्या हुआ, केंद्र में भी और अधिकांश राज्यों में जो सरकार बनती थी वो कांग्रेस की ही बनती थी। जब केंद्र और राज्य में अलग-अलग दलों की सरकारें रही तो केंद्र सरकार ने राज्यों के अधिकारों की अनदेखी करने की कोशिश करी। अब जब क्या हुआ, केंद्र में क्या है, कांग्रेस की सरकार है मान लो, और राज्य में किसी वाई की सरकार है, वाई पार्टी की सरकार है। अब हमने पता है हमारे देश में थोड़ा सा केंद्र क्या है, मजबूत है, तो इन्होंने क्या करा, अपने पावर का जो मिसयूज कर करके वाई की सरकार को हटा दिया। तो उन दिनों केंद्र सरकार अक्सर संवैधानिक प्रावधानों का दुरुपयोग करके विपक्षी दलों की राज्य सरकार को भंग कर देती थी। तो जो केंद्र सरकार क्या है, अपना जो संवैधानिक प्रावधान, उनको जो ताकत दी है संविधान ने कि आप मजबूत हैं, उसका दुरुपयोग मिसयूज कर करके क्या कर देती थी, जो विपक्षी दल, मान लो यहाँ पे कांग्रेस की सरकार केंद्र में और यहाँ पे वाई की सरकार है, तो इनको हटा देती थी, उन सरकार को बिल्कुल भंग कर देती थी। यह संघवाद की भावना के प्रतिकूल काम था, तो यह अनुकूल काम नहीं था बिल्कुल। संघवाद तो क्या कहता है कि भाई आप केंद्र सरकार अपना काम करे, राज्य सरकार अपना काम करे, दोनों के मन में क्या है, संग संग रहने की इच्छा होनी चाहिए, साथ साथ रहने की इच्छा होनी चाहिए। तो ये तो उसके प्रतिकूल है, अनुकूल नहीं। 1990 के बाद से यह स्थिति काफी बदल गई। इस अवधि में देश के अनेक राज्यों में क्षेत्रीय दलों का उदय हुआ। अब क्षेत्रीय दल क्या है, देखो एक होता है राष्ट्रीय दल, राष्ट्रीय दल और एक है क्षेत्रीय दल। देखो वैसे तो राष्ट्रीय दल और क्षेत्रीय दल जो घोषित करता है वो भारतीय निर्वाचन आयोग करता है और उनके कुछ मापदंड है उन्हीं के आधार पर करता है। पर मैं आपको आसान भाषा में समझा देता हूँ, राष्ट्रीय दल का मतलब होता है जिनका पूरे देश में क्या हो, नेटवर्क हो, पूरे देश में उन पार्टी की क्या है, शाखाएं हो, पूरे देश में उस पार्टी को जाना जाता हो। जैसे कि हमारे देश में भाजपा हो गई, कांग्रेस हो गई, ये है। क्षेत्रीय दल क्या होता है, एक विशेष क्षेत्र में, एक विशेष राज्य में क्या है उन्हें जाना जाता है। जैसे कि मान लो शिरोमणि अकाली दल है उसे पंजाब में जाना जाएगा, आम आदमी पार्टी है उसे दिल्ली में जाना जाता है, बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी है उसे उत्तर प्रदेश में जाना जाता है, नीतीश कुमार की और जो लालू यादव जी की जो पार्टी है उन्हें बिहार में जाना जाता है। ये क्षेत्रीय दल है, उनकी वहां पर मजबूती उस क्षेत्र में, उस राज्य में क्या है वो पावरफुल है। चाहे पूरे देश में उन्हें कोई नहीं जानता, पर उस राज्य में, उस क्षेत्र में उन्हें क्या है सब जानते हैं, वो पावरफुल है।
यही दौर केंद्र में गठबंधन सरकार की शुरुआत का। गठबंधन सरकार का मतलब क्या होता है, जब दो या दो से ज्यादा, दो या दो से ज्यादा पार्टियाँ मिलकर के सरकार बनाने लग जाए तो उसे क्या कहते हैं, गठबंधन सरकार कहते हैं। आप स्थिति को समझेगा, देखिए 545 सीटें लोकसभा में होती है और 545 सीटों में से हमें सरकार बनाने के लिए एक पार्टी को कम से कम 275 सीटें जीतनी होती है। ये 275 का मतलब क्या है, 50% प्लस कम से कम एक, 50% चाहे एक भी ज्यादा आ जाए तो राउंड फिगर एवरेज औसतन बता रहा हूं, 275 सीटें एक पार्टी को जीतनी पड़ती है। मान लो अगर एक पार्टी ने 275 सीटें नहीं जीती तो फिर वो और किसी से बात करेगी, किसी ने 30 जीती है, किसी ने 20 जीती है, उन सबसे मिला करके 275 के आंकड़े को पार करेगी और वो क्या करेगी, गठबंधन की सरकार बनाएगी। चूँकि किसी एक दल को लोकसभा में स्पष्ट बहुमत नहीं मिला, इसलिए प्रमुख राष्ट्रीय पार्टियों को क्षेत्रीय दलों समेत अनेक पार्टियों का गठबंधन बनाकर सरकार बनानी पड़ती है। जैसे मान लो कि भैया ये एबीसी पार्टी है, ये एबीसी पार्टी है, ये राष्ट्रीय पार्टी है, इसको 200 जगह तो जीत गई है, 200 जगह जीत गई। अब इसको पता चला क्या है कि जो पंजाब की जो पार्टी है, जो पंजाब की पार्टी है एक्स वाई जेड, इस पार्टी के पास क्या है, 60 सीटें हैं, इसको इससे बात करेगी। ये पंजाब में बहुत पावरफुल है, पंजाब की पार्टी है। फिर क्या आया हुआ, डी और ई पार्टी है, ये राजस्थान में पावरफुल है, इसके पास 30 सीटें हैं। इन सबसे मिलाकर के 290 हो गई, 275 के आंकड़े को हम पार करके अब इन तीनों ने मिलकर के क्या करा, हमारी सरकार बना ली, गठबंधन की सरकार बना ली। अब ये पूरे राष्ट्र में है, पर ये कल को क्या है, जब पंजाब में विधानसभा चुनाव होंगे, ठीक है, और जगह विधानसभा चुनाव होंगे तो इन पार्टियों को नहीं हटा सकती, क्योंकि इन्हीं के सहारे क्या है वो केंद्र सरकार बनकर के खड़ी है। तो ये सभी पार्टियों की क्या है, इज्जत करने का जो काम है वो शुरू हो जाता है। इससे सत्ता में साझेदारी और राज्य सरकार को स्वायत्तता का आदर करने की नई संस्कृति पनपी। अब क्या हुआ कि धीरे धीरे जो केंद्र सरकार जब गठबंधन सरकारें बनने लगे तो वो राज्यों की सरकारों की भी इज्जत करने लगे। क्यों? क्योंकि पता है कि अगर हमें पूरा बहुमत नहीं मिला तो कभी भी हमें किसी भी राज्य की जो सरकार है उससे बहुमत लेना पड़ सकता है, उसकी पार्टी का हमें बहुमत लेना पड़ सकता है। ये होता क्या है एक्चुअली, जैसे कि मान लो कोई पंजाब की पार्टी है, एक्स वाई जेड है, वो पंजाब की पार्टी है, ये पंजाब की पार्टी है। अब जब लोकसभा में चुनाव होंगे तो मान लो लोकसभा में 25 सीटें हैं ना पंजाब से जाएँगी, 25 लोग पंजाब से चुनकर लोकसभा में जाएँगे। अब पता है कि पंजाब के लोग तो जानते ही एक्स वाई जेड पार्टी को है, बहुत फेमस है, पॉपुलर है पंजाब में, तो ये 25 सीटें अगर ये जीत के चली गई, 25 भी नहीं जीती, मान लो 20 भी जीत के चली गई, तो बहुत बड़ी बात होगी, बहुत बड़ी बात होगी। ये 20 सीटें इफेक्ट डालती हैं। ऐसे मान लो राजस्थान में और कोई पार्टी क्षेत्रीय दल मजबूत हो, दिल्ली में और कोई हो, तो वहाँ से क्या होता है, केंद्र सरकार बनाने के लिए गठबंधन की जरूरत पड़ती है। तो इन्हीं की क्या है आ, याद आती है राष्ट्रीय दलों को। और अब राष्ट्रीय दल इनको क्या कहते हैं, भाई आज आप प्रधानमंत्री हमें बना दो। जब पंजाब में क्या होंगे, विधानसभा चुनाव होंगे, तो हम आपको क्या करेंगे, मुख्यमंत्री आपकी पार्टी क्या बना देंगे और केंद्र सरकार में आपके 2 3 4 5 मंत्री हम बना देंगे। तो बहुत बेनिफिट इससे होता है। इसी प्रवृत्ति को सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़े फैसले से भी बल मिल गया।
इस फैसले के कारण राज्य सरकारों को मनमाने ढंग से भंग करना केंद्र सरकार के लिए मुश्किल हो गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने बहुत तारीफ कर दी इस फैसले की, भाई गठबंधन सरकार तो बहुत बढ़िया है। अब इससे क्या होगा कि जो केंद्र सरकार है वो राज्य सरकारों को मनमाने ढंग से भंग नहीं कर पाएगी, हटा नहीं पाएगी। इस प्रकार आज संघीय व्यवस्था के तहत सत्ता की साझेदारी संविधान लागू होने के तत्काल बाद वाले दौर की तुलना में ज्यादा अच्छी है। तो मतलब जब संविधान लागू हुआ उस समय जो संघीय व्यवस्था थी उसके कंपेरिजन में आज और भी ज्यादा अच्छी है, क्योंकि अब केंद्र सरकार राज्य सरकारों की बहुत इज्जत करने लगे हैं। क्यों? क्योंकि गठबंधन के कारण। अब आ जाते हैं भारत में विकेंद्रीकरण, डिसेंट्रलाइजेशन इन इंडिया। विकेंद्रीकरण का मतलब जान लेते हैं, जब केंद्र और राज्य सरकार से शक्तियां लेकर स्थानीय सरकारों को दी जाती है तो इसे सत्ता का विकेंद्रीकरण कहा जाता है। जब हमने केंद्र से पावर लेकर के किसको दी, राज्य सरकार को दी, तो हमने क्या कहा, संघवाद का, संघीय शासन व्यवस्था का। अब इनकी भी शक्तियां और कम कर करके किसको दे दी, स्थानीय सरकारों को दे दी, लोकल गवर्नमेंट को दे दी, तो उसे हम क्या कहते हैं, विकेंद्रीकरण कहते हैं। तो अब भारत में क्या हुआ है, विकेंद्रीकरण हुआ है। तो जो ये विकेंद्रीकरण है, ये स्थानीय सरकार है, स्थानीय सरकार, ये स्थानीय जो सरकार है इसके हमें दो भाग हमें पढ़ने, एक होता है पंचायती राज व्यवस्था, पंचायती राज व्यवस्था, पंचायती राज व्यवस्था जो है ये क्या है, गांवों के लिए है, और एक दूसरी ओर है शहरी शासन व्यवस्था, शहरी स्थानीय शासन व्यवस्था। तो शहरी स्थानीय शासन व्यवस्था ये गांवों के लिए पंचायती राज व्यवस्था और शहरों के लिए शहरी स्थानीय शासन व्यवस्था होती है। ये स्थानीय सरकार में हमें पढ़ना है। तो सबसे पहले हम ग्रामीण स्थानीय व्यवस्था पढ़ते हैं जिसे हम पंचायती राज कहते हैं। गांव के स्तर पर मौजूदा स्थानीय शासन व्यवस्था को पंचायती राज के नाम से जाना जाता है। पंचायती राज व्यवस्था में तीन स्तर होते हैं, पहला ग्राम पंचायत, दूसरा पंचायत समिति, तीसरा जिला परिषद। तो जो ये सिस्टम है, जो स्थानीय सरकार का लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम है, उस सिस्टम के लिए जो गांव में फॉलो हो रहा है हम पंचायती राज व्यवस्था कह रहे हैं, उसके तीन लेवल है, तीन स्तर है, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद। एक एक कर करके तीनों को जानते हैं। सबसे पहले ग्राम पंचायत, प्रत्येक गांव में एक ग्राम पंचायत होती है। अब देखो क्या होता है, मैं आपको पहले पूरा प्रैक्टिकली समझा देता हूं। जैसे मान लो ये एक गांव है, ये एक गांव है, इस गांव को सबसे पहले क्या करा जाएगा, कुछ छोटे-छोटे भागों में बांटा जाएगा। ये एक यहां से हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये भागों में बट गया। जो ये हम भागों में बांट रहे ना, इसे कहा जाता है वार्ड। इसे क्या कहा जाता है, वार्ड कहा जाता है। अब जो वार्ड कहा जाता है, इस वार्ड से एक एक इंसान को चुना जाएगा, जिसे क्या कहा जाएगा, पंच कहा जाएगा। तो ए क्या है, जैसे मान लो यहाँ पे टोटल कितने हैं, नौ वार्ड है, तो नौ वार्ड से कितने पंच आए, नौ पंच आए। नौ वार्ड से नौ पंच, और एक इनका हेड होगा, मुखिया होगा, प्रधान होगा, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, सरपंच कहते हैं।
जिसे हम लोग सरपंच कहते हैं। तो देखो अब ये क्या होता है, जो स्थानीय शासन व्यवस्था वाली है हर राज्यों में अलग अलग होती है, बिहार में अलग है, राजस्थान में अलग है, है केरला में अलग है, हर जगह अलग अलग है। तो उसके लिए क्या होगा, जैसे मान लो कुछ हो सकता है कि नौ पंच मिलकर के एक सरपंच को चुन ले, इन्हीं में से एक को सरपंच बना दे, या ये भी हो सकता है कि जो गांव के लोग हैं वो दो दो वोट करें, एक अपने क्षेत्र के अपने वार्ड के पंच को चुनने के लिए और एक पूरे गांव में सरपंच को चुनने के लिए। तो व्यवस्था अलग अलग हो सकती है, तो उस पर हमारे पास कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। ग्राम पंचायत एक तरह की परिषद है जिसमें कई सदस्य और एक अध्यक्ष होता है। परिषद एक काउंसिल है, ग्रुप है, तो जिसमें क्या है कई सदस्य, तो कई सदस्य कौन है, पंच है, और एक अध्यक्ष कौन है, सरपंच है। सदस्य वार्डों से चुने जाते हैं। वार्ड क्या होते हैं वो मैंने आपको बता दिए, उन्हें सामान्यतः पंच कहा जाता है। अध्यक्ष को प्रधान या सरपंच भी कहा जा सकता है, तो अध्यक्ष को प्रधान या सरपंच भी कहते हैं। इनका चुनाव गांव अथवा वार्ड में रहने वाले सभी वयस्क लोग मतदान के जरिए करते हैं। वयस्क का मतलब होता है एडल्ट, एडल्ट का मतलब होता है जो भी 18 साल से ऊपर है, वो कैसे करते हैं, मतदान के द्वारा करते हैं, वोट डाल करके करते हैं, अपना मत का, अपना वोट का दान करके इनको चुनते हैं। यह पूरे पंचायत के लिए फैसला लेने वाली संस्था है। तो अब ग्राम पंचायत, देखो ध्यान रखना, ग्राम पंचायत में कौन आ रहा है, पंच प्लस सरपंच। तो मतलब जो 10 जनों का ग्रुप है ना, 10 भी हो सकते हैं, 15 भी हो सकते हैं, 5 भी हो सकते हैं, कितने भी हो सकते हैं। तो जो पंच और सरपंच है, सिर्फ और सिर्फ यही ग्राम पंचायत है, गांव के लिए फैसले लेगी। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ ग्राम पंचायत कार्यालय, जो जिस भी जगह का ये बता रखा है वहां का। अब आ जाते हैं ग्राम सभा पे। अब आप सोचोगे ये तो स्तर में था ही नहीं, जिला स्तर में था ही नहीं कि भाई हाँ, पंचायत और पंचायत समिति और जिला परिषद, तो उसमें तो था ही नहीं, तो अब ये क्या है? तो बहुत अच्छी बात है ये ग्राम सभा गांव के सभी मतदाता इसके सदस्य होते हैं। बहुत ध्यान देना, जो पंचायत है, ग्राम पंचायत है ना, उसमें तो कौन कौन है, पंच प्लस सरपंच। तो सारे पंच और सरपंच मिलाकर के सिर्फ और सिर्फ ग्राम पंचायत बनाते हैं। ग्राम सभा में कौन आता है, तो वो देखो, ग्राम सभा का मतलब है पंचायत, पंचायत, पंचायत मतलब ये सब प्लस जितने भी गांव के वयस्क लोग हैं, वयस्क का मतलब जो 18 साल से ऊपर के लोग हैं वो सब, ये सब मिलाकर के सभा बना रहे हैं, ग्राम सभा बना रहे हैं। अगर आपसे पूछा जाए ग्राम पंचायत क्या है, तो पंच और सरपंच की परिषद है, वो ग्राम पंचायत है। और ग्राम सभा क्या है, पंचायत प्लस गांव के सभी वयस्क लोग हैं, वो क्या है, ग्राम सभा का भाग होते हैं। तो जितने भी मतदाता है, और मतदाता कौन थे, 18 साल से ऊपर वाले, तो जितने भी मतदाता है वो उसके क्या होते हैं, सदस्य होते हैं। पंचायतों का काम ग्राम सभा की देखरेख में चलता है, मीटिंग्स होती है, तो ग्राम सभा के जितने भी लोग हैं, जो गांव के सारे लोग हैं, वो आके बैठते हैं और पंचायत को बताते हैं इस बार ये काम करना, सड़क बनाना, तो पंचायत बताती है इतना पैसा लगेगा, तो वो सारा जो काम है ग्राम सभा की देखरेख में होता है, उन्हीं के सामने सारा काम करा जाता है।
इसे ग्राम पंचायत का बजट पास करने और उसके कामकाज की समीक्षा के लिए साल में कम से कम दो या तीन बार बैठक करनी होती है। तो ग्राम पंचायत का क्या बजट है, ग्राम पंचायत क्या काम करेगी, इन सभी के ध्यान के लिए क्या होता है, ग्राम सभा को कम से कम दो या तीन बार मिलना होता है और पूरा बजट पास करना और आगे तक की जो सारा काम है वो ग्राम सभा के साथ होता है। अब देखो ये क्या है, डायरेक्ट जो पावर है वो लोगों के हाथ में आ गई। यही लोकतंत्र तो है कि डायरेक्ट लोगों के हाथ में पावर आ गई। लोग डिसाइड कर रहे हैं गाँव में पहले सड़क बनेगी या पानी का कुआँ खुदेगा। लोग डिसाइड कर रहे हैं पहले क्या हो, बीपीएल कार्ड जारी हो या रोजगार की बात हो। लोग डिसाइड कर रहे हैं पहले बच्चों के खेलने के लिए गार्डन बने या क्या हो, सामुदायिक भवन बने। तो लोगों के हाथ में डायरेक्ट पावर जा रही है। यही तो भारत के लोकतंत्र की विशेषता है। अब आ जाते हैं पंचायत समिति पे। कई ग्राम पंचायतों को मिलाकर पंचायत समिति का गठन होता है। अब जैसे मान लो कि ये एक गांव एक्स, ये दूसरा गांव वाई, ये तीसरा गांव जेड, इन सबको मिलाकर के पांच गांव, दस गांव, बारह गांव, दो गांव, जितने में भी हर राज्य के अपनी अपनी है, पांच गांवों को मिलाकर के दस को मिलाकर के क्या करा गया, एक पंचायत समिति बना दी। तो सबसे जो नीचे का लेवल है वो तो पंचायत है और उसके ऊपर का जो लेवल है वो पंचायत समिति है। इसे मंडल या प्रखंड स्तरीय पंचायत भी कह सकते हैं। इसके सदस्यों का चुनाव उस इलाके के सभी पंचायत सदस्य करते हैं। तो अब ये देखो, हमारी पंचायत से, हमारे गांव की पंचायत से कौन जाएगा, इसका डिसाइड कौन करेगी, ग्राम पंचायत करेगी। जो पंचायत के सदस्य हैं, पंच और सरपंच, वही डिसाइड करेंगे कि हमारे पंचायत में से कौन जाएगा पंचायत समिति में। बेसिकली क्या है, सरपंच ही जाता है, वही क्या है उसका सदस्य बन जाता है और वो पंचायत समिति से जुड़ जाता है। अब आ जाते हैं जिला परिषद पे। किसी जिले की सभी पंचायत समितियों को मिलाकर जिला परिषद का गठन होता है। मतलब देखो भाई, एक गांव फिर दो तीन गांवों को मिलाकर के हमने क्या करा, पंचायत समिति बना दी। अब एक जिला होता है, एक डिस्ट्रिक्ट होता है, जैसे जो हर राज्य जो होता है, हर राज्य को क्या होता है, जिलों में बांटा जाता है। हर राज्य को जिला में बांटा जाता है, जिलों में बांटा जाता है। तो जितने जिले होते हैं, अब एक जिले में, एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर अंदर कितने पंचायत समिति है भाई, जितने भी गांव होते हैं उनको जोड़ जोड़ करके पांच को दस को जोड़ करके पंचायत समिति बना दी। अब मान लो कि एक जिला में कितने टोटल सौ गांव हैं, तो सौ गांवों में क्या बनी, ग्राम पंचायत बनी, और इनमें से दस दस का ग्रुप बना करके दस क्या कर दी, पंचायत समिति बना दी। अब पंचायत समिति क्या है, जिला में आकर के बैठेगी, जो हर पंचायत समिति से एक एक क्या है इंसान को चुना जाएगा और वो क्या होगा, जिला परिषद में आकर के बैठेगा। जिला परिषद के अधिकांश सदस्यों का चुनाव होता है। जिला परिषद में उस जिले से लोकसभा और विधानसभा के लिए चुने गए सांसद और विधायक तथा जिला स्तर की संस्थाओं के कुछ अधिकारी भी सदस्य के रूप में होते हैं। अब देखो जिला परिषद में कौन कौन बैठा हुआ है, यहां से पंचायत समिति से तो जाएंगे ही, उसके साथ साथ जो लोकसभा के लिए आपने सांसद चुना था वो भी, आपने जो आपकी विधानसभा है उसके लिए आपने विधायक चुना था वो भी, और वहां के जो बड़े बड़े अधिकारी हैं, स्पेशली जैसे कलेक्टर, वो भी, ये सब क्या होते हैं, वहां का पार्ट होते हैं। अब जैसे मान लो कि एक गांव था, उसकी समस्या क्या थी, पहले पंचायत समिति में आई, फिर उन सभी गांवों की क्या एक जैसी समस्या थी कि पानी नहीं है, वो पंचायत समिति ने क्या है मुद्दा कहां पर उठाया, जिला परिषद में उठाया। अब जिला परिषद में कौन बैठा है, सांसद बैठा है। ये सांसद कहां जाकर के बैठेगा, दिल्ली में संसद में जाकर के बैठेगा। जब दिल्ली में जाएगा तो बोलेगा कि साहब हमारे वहां पर, हम मेरे क्षेत्र में उस गाँव इलाके में क्या है पानी नहीं पहुंच रहा है, मेरा निवेदन है सरकार से, मेरा निवेदन है संसद से कि वहां के लिए फंड जारी करें, वहां के लिए पैसे जारी करें। मतलब एक गांव की जो समस्या है वो कहां पहुंच गई, दिल्ली पहुंच गई। एक गांव की समस्या कहां पहुंच गई, संसद पहुंच गई। किसने पहुंचाई, हमारी व्यवस्था ने पहुंचाई। जिला परिषद का प्रमुख इस परिषद का राजनीतिक प्रधान होता है। तो जो भी जिला परिषद का प्रमुख होता है, हेड होता है, उसका भी चुनाव होता है, राजनीतिक प्रधान होता है, कोई पढ़ लिख करके नहीं आता, कोई एग्जाम के थ्रू नहीं आता, बल्कि वो इलेक्शन लड़ करके आता है। अब आ जाते हैं शहरी स्थानीय व्यवस्था। ये जो हमने पढ़ा है गांव का था, अब आ जाते हैं शहरी पे, जो शहर है। इस प्रकार स्थानीय शासन वाली संस्थाएं शहरों में भी काम करती हैं। शहरों में नगर पालिका होती है और बड़े शहरों में नगर निगम का गठन होता है। तो नगर पालिका, नगर परिषद और नगर निगम, तो सबसे जो बड़ा होता है, जहां बहुत बड़े शहर है उन्हें नगर निगम। ये जनसंख्या के आधार पर बनाए जाते हैं। तो हर राज्य में अपने अपने अलग अलग जनसंख्या के हिसाब से क्या नगर निगम, नगर पालिका, नगर परिषद घोषित कर दिए जाते हैं। नगर पालिका और नगर निगम दोनों का कामकाज निर्वाचित प्रतिनिधि करते हैं। निर्वाचित मतलब जिनको आपने चुना है। अब जैसे मान लो ये शहर है, यहाँ पर क्या है, नगर निगम है, इसको क्या कर देंगे, इसको भी पहले वार्ड में बांट देंगे। अब ये वार्ड में बांट दिया है तो ये वार्ड क्या है, जैसे मान लो कि टोटल 100 वार्ड कर दिए, शहर बहुत बड़ा है, 100 वार्ड है। अब जिनको आपने चुना है उसे हम क्या कहते हैं, पार्षद कहते हैं। क्या कहते हैं, पार्षद कहते हैं। अब क्या होगा, जो नगर निगम है उस नगर निगम का एक हेड होता है जिसे क्या कहा जाता है, मेयर कहा जाता है, मेयर कहा जाता है और हिंदी में से महापौर कहा जाता है। इंग्लिश में मेयर और हिंदी में महापौर कहा जाता है। अब हर राज्य का क्या है, अलग अलग सिस्टम हो सकता है। कहीं पर क्या होता है कि जो पार्षद है उन्हीं में से एक को महापौर या मेयर चुन लिया जाता है, और कहीं कहीं पर क्या होता है दो दो वोट डलवाए जाते हैं, एक पार्षद के लिए और एक महापौर के लिए। तो हर राज्यों का अलग अलग सिस्टम हो सकता है। तो जो काम है वो निर्वाचित प्रतिनिधि करेंगे, जिनको आपने चुना है वही करेंगे। नगर पालिका प्रमुख नगर पालिका के राजनीतिक प्रधान होते हैं, राजनीतिक प्रधान होंगे। नगर निगम के ऐसे पदाधिकारी को मेयर कहते हैं। अब आ जाते हैं स्थानीय शासन के उद्देश्य। क्या जरूरत है भाई, इतना तीसरे लेवल तक की जो टीम है वो ले जाने की क्या जरूरत है भाई? केंद्र सरकार, राज्य सरकार है ना, क्या दिक्कत है, आप लोग क्यों वहां तक पहुंचे, क्या उद्देश्य है? हर काम के पीछे उद्देश्य होता है, इसके पीछे क्या उद्देश्य था? अनेक मुद्दे और समस्याओं का निपटारा स्थानीय स्तर पर ही बढ़िया ढंग से हो सकता है। लोगों को अपने इलाके की समस्याओं की बेहतर समझ होती है। भाई मेरे घर के बाहर की सड़क टूटी है, उसके लिए मैं प्रधानमंत्री मोदी जी को फोन नहीं कर सकता, जो मुख्यमंत्री हैं उनको मैं फोन नहीं कर सकता, तो पर जो मेरा पार्षद है उसको तो फोन करके बुला सकता हूँ ना, क्योंकि वो पार्षद मेरी कॉलोनी में रहता होगा, मेरे आसपास घर के आसपास में रहता होगा और मुझे पता है मेरी समस्या जो है। मतलब क्या है भाई, लोगों को क्या है मूलभूत सुविधाओं से मतलब है। मेरे घर के बाहर की सड़क अच्छी रहे, मेरे एक दिन छोड़कर एक दिन रोज पानी आता रहे, साफ सफाई बनी रहे, बाहर जो स्ट्रीट पे है, रोड पे है, लाइटें जलती रहे, ये हमारी मूलभूत सुविधाएं।
ये मूलभूत सुविधाएं मिलती रहेगी तो ना तो हमें जरूरत प्रधानमंत्री की है ना मुख्यमंत्री की है, किसी की जरूरत नहीं है, अपना काम चलता रहेगा। तो जो बेसिक जो प्रॉब्लम्स है ना वो क्या है, वहीं उसी लेवल पे क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। यही क्या है उद्देश्य किसका, स्थानीय शासन व्यवस्था का। लोगों को इस बात की भी अच्छी जानकारी होती है कि पैसा कहाँ खर्च किया जाए और चीजों का अधिक कुशलता से उपयोग किस तरह किया जा सकता है। तो अब लोगों को ही पता होता है, जैसे ग्राम सभा को पता है कि भाई सड़क से ज्यादा जरूरी है एक सामुदायिक भवन होना, क्योंकि शादी हो किसी का और कोई काम हो तो कहाँ करें, तो इसलिए सड़क तो बन जाएगी, एक बार पहले सामुदायिक भवन बना दो। बच्चों के खेलने से ज्यादा पहले जरूरी सड़क है, सड़क बने, नहीं तो लोगों के रोड के एक्सीडेंट होते हैं। तो लोगों को ज्यादा नॉलेज है कि कहाँ पैसा खर्च होना चाहिए, कहाँ पैसा लगाना चाहिए। देखो अब आज मेरे घर की रोड टूटी हुई है, वो ये बात प्रधानमंत्री को तो नहीं बताना, मुख्यमंत्री को तो नहीं बताना, पर मुझे पता है। और पार्षद भी मेरी ही कॉलोनी में रहता होगा, सरपंच है वो भी मेरे ही गाँव में रहता होगा, तो उसको पता है यार मनीष के जो हमारे गाँव की है वो रोड टूटी हुई है, वो सुधरा देगा, वो सुधारेगा। वो दो कारण है उसका, दो कारण क्या है, एक तो क्या है मेरा व्यवहारिक रिश्ता उसके साथ है, भाई वो पहले पार्षद या सरपंच नहीं था तब भी मुझे जानता था और अभी भी जानता है। वो कल को सोचेगा यार मनीष के काम नहीं करवाए तो क्या होगा, कल को हमारे रिश्ते हैं वो खराब हो जाएंगे। दूसरा क्या, उसको वापस पांच साल बाद चुनाव लड़ने हैं, वापस वो सोचेगा यार पहले लोगों का काम करवा दो, लोगों का काम करवा दो, क्योंकि प्रधानमंत्री को भूल जाएंगे, मुख्यमंत्री को भूल जाएंगे, पर पार्षद का सरपंच को थोड़ी भूलेंगे। तो इसलिए क्या है आधी से ज्यादा समस्या वहीं खत्म हो जाती है। इसलिए देखो रोड टूटी हुई है और रोड पे काम चल रहा है अभी। इसके अलावा स्थानीय स्तर पर लोगों को फैसलों में सीधे भागीदार बनाना भी संभव हो जाता है। तो डायरेक्ट लोग क्या है भागीदार बन जाते हैं। इससे क्या है लोकतंत्र सच में मजबूत होता है, लोकतंत्र की जड़ें जो है क्या है मजबूत होती है। और जैसे महात्मा गांधी कहा करते थे कि क्या है गांव में भारत बसता है, गांव का विकास होना चाहिए, गांव का विकास होगा तभी भारत का विकास होगा। तो अब क्या है लोगों के हाथ में सच में पावर चली गई है, सच में उनके हाथ में क्या है ताकत चली जाती है स्थानीय शासन व्यवस्था से। अब स्थानीय सरकारों में मुख्य प्रावधान क्या है, ये ऐसे प्रावधान है जो सभी राज्यों में है, ये सभी राज्यों में ऐसे प्रावधान हैं। अब स्थानीय स्वशासन निकायों के चुनाव नियमित रूप से कराना संवैधानिक बाध्यता है। देखो पहले से क्या था, हमारे संविधान में यह बात लिखी हुई थी कि क्या हो, सरकारें होनी चाहिए स्थानीय शासन पे, पर वो कंपलसरी नहीं थी। संविधान ने उसमें कर रखा था कि कंपलसरी नहीं है, जरूरी नहीं है, बाध्यता नहीं है। तो कुछ राज्यों ने कर ली, कुछ ने नहीं करी, कभी चुनाव करा रहे हैं कभी नहीं करा रहे, कोई सिस्टम नहीं था। पर उसके बाद क्या हुआ, उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ बानवे में संविधान में बदलाव करके तिहत्तरवां बदलाव, तिहत्तरवीं बार बदलाव हुआ संविधान में, और फिर चौहत्तरवीं बार बदलाव करके यहाँ से तो क्या करा गया, पंचायती राज जोड़ा गया, गांव के लिए व्यवस्था करी गई और यहाँ पे शहरों के लिए व्यवस्था करी गई। और अब यहाँ से क्या कर दिया गया, संवैधानिक बाध्यता बना दी कि भाई आप क्या है, आप सभी को स्थानीय शासन व्यवस्था बनानी पड़ेगी, हर राज्य को यह बाध्यता है, ये कंपलसरी उसको कर दिया गया। निर्वाचित स्वशासी निकायों के सदस्य तथा पदाधिकारियों में अनुसूचित जातियों, जनजातियों और पिछड़ी जातियों के लिए सीटें आरक्षित होंगी। आरक्षित का मतलब क्या है कि भाई जैसे 100 सीट है, गांव सौ गांव है, सौ गांव में से आप क्या कर रहे हो, सरपंच बना रहे हो, पंच बना रहे हो, तो उनमें से क्या करो, सौ सरपंच में से सोलह सरपंच आप क्या करो, अनुसूचित जाति के बनाओ, शेड्यूल कास्ट के बनाओ, दस आप अन, जो अनुसूचित जनजाति है, शेड्यूल ट्राइब से उनके बनाओ, और जैसे मान लो जो बीस है वो आप किसके बना दो, पिछड़ी जातियां हैं उनके बना दो, और बाकी पे कोई भी चुनाव लड़ता है सामान्य जाति के वो लड़ सकते हैं। तो सीटें आरक्षित करी गई, इससे क्या हुआ, इनका प्रतिनिधित्व बढ़ा और ये मेन स्ट्रीम में मुख्य धारा में धीरे धीरे जुड़ने लगे। एक तिहाई पद पे महिलाओं के लिए आरक्षित करना, एक तिहाई मतलब सौ सीटें हैं तो कम से कम तैंतीस पे क्या हो, महिलाएं सरपंच बने, महिलाएं पंच बने, तो ये भी काम करा गया, इससे भी महिलाओं का प्रतिनिधित्व बढ़ा। हर राज्य में पंचायत और नगर पालिका चुनाव कराने के लिए राज्य चुनाव आयोग नामक स्वतंत्र संस्था का गठन किया गया। देखो भारत में जितने भी चुनाव होते हैं, लोकसभा के चुनाव हो, राज्यसभा के चुनाव हो, विधानसभा के जो राज्यों की विधानसभा है उनके चुनाव हो, राष्ट्रपति का चुनाव हो, उपराष्ट्रपति का चुनाव हो, कोई से भी जो चुनाव होते थे ना, उसको कौन कराता था, भारतीय निर्वाचन आयोग कराता था, और आज भी वही करा रहा है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया करा रहा है। पर स्थानीय शासन के चुनाव के लिए क्या करा गया, हर राज्य में एक राज्य चुनाव आयोग खोला गया। जैसे भारतीय निर्वाचन आयोग पूरे भारत के लिए, वैसे राज्य चुनाव आयोग वहां के लिए खोला गया, और उनको बोला गया कि जो ये राज्य के चुनाव है, कौन से, नगर पालिका के, नगर निगम के, सरपंचों के, पार्षदों के, स्थानीय शासन वाले जो चुनाव आपको कराने वो इन्हीं को कराने, इनके लिए एक आजाद स्वतंत्र क्या है संस्था बना दी, और इस पर किसी का भी दबाव नहीं होगा। राज्य सरकारों को अपने राजस्व और अधिकारों का कुछ हिस्सा इन स्थानीय स्वशासी निकायों को देना पड़ता है। सत्ता में भागीदारी की प्रकृति हर राज्य में अलग-अलग है। अब क्या हुआ है कि राज्य सरकारों को अपना जो रेवेन्यू है, अपना पैसा, उसका कुछ हिस्सा स्थानीय शासन की सरकारों को देना पड़ेगा, कुछ पावर है वो उनको देनी पड़ेगी, और उसी से क्या होगा, तभी जाकर के पॉसिबिलिटी होगी कि उस गांव का, उस जगह का विकास हो। और बहुत एंडिंग में इंपॉर्टेंट बात बोली है कि सत्ता में भागीदारी की जो प्रकृति है वो हर राज्य में अलग-अलग है, हर राज्य में थोड़ा सा सिस्टम जो है वो अलग-अलग है। तो इसलिए आप कंफ्यूज मत होइएगा कि हमारे राज्य में तो प्रधान तो बोलते ही नहीं है, उसे सरपंच बोलते हैं, उसे मुखिया बोलते हैं, तो हर जगह अलग-अलग सिस्टम है। अब आ जाते हैं भारत में स्थानीय सरकार की सफलता है। भैया इतना काम करा है, इतना पढ़ा है, तो सफलता तो जाने, तो भैया थम्स अप कर दो, बहुत अच्छी अच्छी सफलता है। वो क्या है, स्थानीय सरकारों को संवैधानिक दर्जा दिए जाने से हमारे लोकतंत्र की जड़ें और मजबूत हो गए। बिल्कुल लोकतंत्र जो जनता की व्यवस्था वो जनता तक सच में पहुंच गई और जनता उसमें भागीदार बनने लगी। इसने महिलाओं का प्रतिनिधित्व बढ़ाने के साथ ही हमारे लोकतंत्र में उनकी आवाज को मजबूत किया। महिलाओं का, पिछड़ी जातियों को क्या है, प्रतिनिधित्व बढ़ा, उनकी आवाज मजबूत हुई, सरकारों तक पहुंचने लगी और उनका रोल है जो भारत में वो बढ़ने लगा। नगर पालिका और ग्राम पंचायत के लिए करीब 36 लाख लोगों का चुनाव होता है। कितनों का? 36 लाख। 36 लाख बहुत से देशों की जनसंख्या नहीं है, पर हम सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहे हैं, निर्वाचित सदस्य जिनको हमने चुना है ना, उन लोगों की बात कर रहा हूं, सरपंच, पंच, पार्षद, जिला परिषद का हेड, इन सब 36 लाख लोग हैं। बहुत बड़ी बात है। और इन 36 लाख में से कम से कम 10 लाख लोग कौन है, महिला हैं। तो ये भारत के लोकतंत्र की विशेषता है, भारत ने सबको प्रतिनिधित्व दिया है।
अब आ जाते हैं भारत में स्थानीय सरकार की विफलता है, तो कुछ कमियां भी हैं। अब कमियां जब हमारे देश में हम नहीं बताएंगे तो फिर कौन बताएगा। हम चाहते हैं कि हमारा देश और भी विकसित बने, उसके लिए समस्या हमें पता होनी चाहिए, तभी तो समाधान निकलेगा। तो अब ये जो है उसके लिए थम्स डाउन कर देते हैं। क्या क्या प्रॉब्लम्स है। ग्राम सभाओं की बैठकें नियमित रूप से नहीं होती है, बिल्कुल नहीं होती है। दो से तीन बार बोल रखा है, दो दो तीन दिन साल में नहीं होती है एक एक बार, तो बहुत बुरी बात है। अधिकांश राज्य सरकारों ने स्थानीय सरकारों को पर्याप्त अधिकार नहीं दिए, तो अभी भी काफी जगह क्या है, राज्य सरकार के अपनी पावर्स उनको नहीं दे रही है, अपने हिसाब से ही काम चला रही है। इस प्रकार हम स्वशासन की आदर्श स्थिति से काफी दूर हैं। हमारी काफी स्थिति अच्छी है, पर आदर्श जो स्थिति है उससे हम लोग दूर हैं। और इसी के साथ जो आज हमारा अध्याय दो संघवाद है वो भी कंप्लीट होता है। और आप ज्यादा से ज्यादा इसे क्या है शेयर कर दो, और सिर्फ और सिर्फ एक ही उद्देश्य होना चाहिए इस बार के बोर्ड टॉपर आप बने, और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, आपके अपने चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।